हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Electric Charges and Field का लेक्चर नंबर फाइव, जिसमें हम लोग Electric Field के बारे में पढ़ेंगे। तो लेक्चर फोर तक हम लोगों ने इलेक्ट्रिक फोर्स पूरा कंप्लीट कर लिया। अब उस पर मैं फर्स्ट डीपीपी आप लोग को जारी करूंगा। तो सबसे पहले बच्चों वो डीपीपी आप खुद अटेम्प्ट करना और उसके बाद उसका वीडियो सॉल्यूशन देखना। आप देखोगे कि कैसे जो है न्यूमेरिकल सॉल्व करने से कितने सारे कॉन्सेप्ट्स और एनहेंस होते हैं आपके। एक तो कॉन्सेप्ट ठीक होगा और दूसरा क्या है, न्यूमेरिकली आप बहुत ज़्यादा साउंड होगे और उसमें हाई इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स रहेगा जिसके एग्जाम में आने के प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है, तो बहुत ज़्यादा फायदा करेगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं हम लोग व्हाट इज Electric Field. सबसे पहले Electric Field क्या है, तो सबसे पहले मैं इसको क्या करता हूं बच्चों, Electric Field जो है ना, हमें एक्चुअली मैग्नेट और मैग्नेटिक फील्ड ये सब चीज़ से बहुत जल्दी समझ में आएगा। क्यों? क्योंकि मैग्नेट को लेकर हमने बचपन में बहुत एक्सपेरिमेंट किया है, दो मैग्नेट को लेकर, लेकिन कभी दो चार्ज को लेकर एक्सपेरिमेंट नहीं किया कि देखे जरा कि इलेक्ट्रॉन और एक न्यूक्लियस को तोड़ करके एक प्रोटॉन ला के दोनों को देखते हैं अट्रैक्ट हो रहा है कि रिपेल हो रहा है, नहीं किए। तो चार्ज से थोड़ा फीलिंग कम है, मैग्नेट से थोड़ा फीलिंग ज़्यादा है। तो जिधर ज़्यादा फीलिंग है पहले वो कम कर लेते हैं। ठीक, देखो लेट को दो मैग्नेट है हमारे पास, ठीक है, देखो छोड़े, देख रहे हो टच अट्रैक्ट कर जा रहा, कर जा रहा है ये। तो बोलते हैं कि अच्छा ठीक है, दो मैग्नेट जब हम लाए, जब ऐसे दोनों नज़दीक लाए, देखे ये दोनों अट्रैक्शन हो गया दोनों के बीच। अच्छा अगर ऑपोजिट ऐसे रख करके रखे तो सटाने की कोशिश कर रहे हैं, सट नहीं रहा है, है ना, देख लो रखते छोड़ देता है, यानी रिपल्सन हो रहा है। तो भाई अट्रैक्शन अगर हुआ तो कैसे हुआ, इसका मतलब है कि ये दोनों पोल्स जो सट रहा है कैसा होगा, ऑपोजिट पोल्स। अगर एक है नॉर्थ तो दूसरा है साउथ, तभी जाकर अट्रैक्ट हो रहा है। और इधर रिपल्सन हो रहा है का मतलब सेम पोल्स, अगर ये नॉर्थ होगा तो ये भी नॉर्थ, अगर ये साउथ होगा तो ये साउथ। अच्छा अब देखते हैं कि भाई ये दोनों मैग्नेट को इतना दूर रखे, छोड़े तो ये सट गया, तो भाई बीच में जो हवा था, जो गैप था, जो रीजन है, जो स्पेस है, उसमें ऐसा क्या हुआ कि पकड़ के दोनों <laughs> मतलब इसको खींच लिया, वो सट गया उससे। तो बोलते हैं क्या, हर मैग्नेट के चारों तरफ क्या होता है, इमेजिनरी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, हम लोग उसको बोलते हैं, इमेजिनरी लाइंस होता है, रियलिटी में नहीं है। और वही फील्ड लाइंस जो होता है एक्चुअली क्या है, ये मैग्नेट का चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, ये मैग्नेट का चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। जैसे ही हम नजदीक लाएं तो दोनों का मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आपस में क्या करता है, इंटरेक्ट करता है। और वो अगर सेम नेचर का है तो रिपल्सन फोर्स, और अगर अपोजिट नेचर का है तो अट्रैक्शन फोर्स। तो जैसे मैग्नेट के साथ है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, वैसा ही हमारे साथ इलेक्ट्रिक चार्ज के साथ Electric Field लाइंस होता है। ठीक है, और कैसे है बच्चों वो बताता हूं। जो नॉर्थ पोल हम लोग बोलते हैं ना, वो हमारे लिए यहाँ पर हो जाता है पॉजिटिव चार्ज, और जिसको हम लोग साउथ पोल बोलते हैं वो हमारे लिए यहाँ हो जाता है नेगेटिव चार्ज, बिल्कुल सेम। ठीक, और देखो एक अगर मैग्नेट हम लोग बनाएं तो ये नॉर्थ पोल ये साउथ पोल है, बोलते हैं नॉर्थ पोल से फील्ड लाइंस निकलता है और साउथ पोल पर आता है। हालांकि ये एक्सटर्नल टू द मैग्नेट है, अंदर में कैसे है, साउथ पोल से आकर के नॉर्थ पोल की तरफ जाता है, ठीक। तो हम लोग एक्सटर्नली बोलते हैं कि नॉर्थ से निकला और साउथ पोल पर आया, नॉर्थ से निकला साउथ पोल पर आया, ठीक, नॉर्थ पोल से निकला साउथ पोल पर आया, नॉर्थ पोल से निकला साउथ पोल पर आया, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, ठीक है। ठीक बिल्कुल इसी के जैसा जो है अब हम जरा इलेक्ट्रिक चार्ज के लिए बनाते हैं ताकि जो है ना दोनों में सिमिलैरिटी समझ में आए कि अच्छा कैसा है। नॉर्थ पोल मतलब पॉजिटिव चार्ज, साउथ पोल मतलब नेगेटिव चार्ज, साउथ पोल मतलब नेगेटिव चार्ज। तो यहाँ क्या है, पॉजिटिव चार्ज से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकलेगा और नेगेटिव चार्ज पर टर्मिनेट करता है जाके। पॉजिटिव से निकला नेगेटिव पे गया, पॉजिटिव से निकला नेगेटिव पे गया, पॉजिटिव से निकला नेगेटिव पे, पॉजिटिव से निकला नेगेटिव पे गया, ठीक। पॉजिटिव से निकलता है तो नेगेटिव के तरफ आता है। अच्छा, एक और अगर फील्ड लाइंस बताएं कि चलो निकल गया यहां से तो ये इधर से आ गया, फिर यहां बोले निकल गया ऐसे तो यहां बोले कि ये आ गया। एक्चुअली क्या है कि मैग्नीट्यूड सेम है ना, तो जितना अगर सेम मैग्नीट्यूड का है तो same number of field lines हमको दर्शाना होता है। अगर ज़्यादा स्ट्रेंथ का होता है तो ज़्यादा फील्ड लाइंस बताना होता है, और कम स्ट्रेंथ का अगर मतलब मैग्नीट्यूड का है तो कम फील्ड लाइंस। सेम है तो हमने सेम बनाया कि कोई निकला तो कोई आया। तो देख रहे दोनों का सिमिलैरिटी है, नॉर्थ पोल से निकला साउथ पर आया, पॉजिटिव से निकला नेगेटिव पर आया, बिल्कुल उसी के जैसा। तो अब हम बोलेंगे व्हाट इज electric field, किसको बोलेंगे, तो दो रूप में डिफाइन होता है। पहला जो रूप है वो है फील्ड अप्रोच। फील्ड मतलब रीजन, क्षेत्र जो है। तो बोले Electric Field किसको बोलोगे, तो बोले कोई एक बड़ा सा चार्ज ले लीजिए, एक बड़ा चार्ज हमने ले लिया तो उसका इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस रेडियली इस तरह से बाहर निकला। हालांकि एक्चुअल जो ऐसे बुक्स में बना तो जरूर होता है बच्चों, वो सही नहीं है, लेकिन हम लोग बनाएंगे ऐसे ही। अगर एग्जामिनेशन में आए, मान लो Boards में आ गया तो बनाना आपको ऐसे ही होगा, ठीक है। वो मैं सिखाऊंगा कि एक्चुअली होना क्या चाहिए था, आप खुद भी रियलाइज करोगे सच में यार अगर ऐसे बना हो थोड़ा सा तो गलती लग रहा है कहीं ना कहीं, वो आप रियलाइज करोगे, हम देखेंगे आगे, ठीक है। लेकिन अभी फिलहाल तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ऐसे है एक बड़ा सा चार्ज का। अब किसको बोलेंगे हम लोग कि इलेक्ट्रिक फील्ड रीजन ये है भी, तो आप एक छोटा सा कोई चार्ज जो है ना लेट प्लस क्यू नॉट हम ला दिए इसके रीजन में ला दिए। अब हमको पता है कि देखो ये प्लस है, ये प्लस है, जैसे यहां लाएंगे ना प्लस प्लस इसको मारेगा धक्का, तो इस पर लगा फोर्स। यानी कि अगर कोई रीजन हो उसके अंदर कोई दूसरा चार्ज हम लाएं और अगर उस पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्सन हमें फील हुआ या फेंकाया या खींचा गया, तो हम लोग बोलेंगे कि हम एक इलेक्ट्रिक फील्ड रीजन में आ चुके हैं।
किसका Electric Field रीजन? किसी और का, क्योंकि उसने हमें धक्का दिया। जो लाते हैं बच्चों ना वो बहुत छोटा होना चाहिए ताकि हम फील कर सके वो फेंका रहा हो, और जो पहले से रहे वो बड़ा होना चाहिए। और भी रीजन इसका बताता हूँ थोड़ा देर में। देखो फील्ड अप्रोच में क्या हो गया, electric field is defined as the space around a charge, charge के surrounding space in which its influence can be felt by any other charge particle को ला करके, ठीक है। तो ये Electric Field हो गया। दूसरा रीजन, मतलब दूसरा जो है कैसे हम लोग डिफाइन करते हैं Electric Field को, वो है स्ट्रेंथ के रूप में, ठीक। तो देखो कैसे, उसको हम लोग बोलते हैं Electric Field स्ट्रेंथ या Electric Field intensity. कैसे डिफाइन करेंगे तो ऐसा ही पता चलता है। देखो एक मैग्नेट है, एक बड़ा सा मैग्नेट यहां रहना चाहिए, इसको फिक्स कर करके रख दो, ठीक है। अब एक छोटा सा मैग्नेट कहीं उठा करके लाना है और हम देखते हैं यहां पर लाते हैं इतना दूरी पर, जैसे लाकर हम छोड़े, देखिए ये तो गिर गया, अच्छा ठीक है, और नजदीक लाते हैं, लो ये तो गिर गया, यानी अट्रैक्शन या रिपल्सन कुछ हो ही नहीं रहा है, और नजदीक लाते हैं यहां खींच लिया। इसका मतलब देखो यहां लाकर जब रखे हैं, छोड़ते हैं तो खींच लिया, यानी यहां पर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का स्ट्रेंथ जो है, ऐसे बोलो मैग्नेटिक फील्ड का जो स्ट्रेंथ है यहां पर क्या बोलेंगे, थोड़ा ज्यादा है, जिसके वजह से खींचा गया। अच्छा और नजदीक लाता हूं, यहां तो खटाक से खींच ले रहा है, यानी स्ट्रेंथ यहां और भी ज्यादा है। अच्छा बहुत नजदीक ला करके जैसे रखने की कोशिश करोगे तो लग रहा है जैसे खींच ही ले रहा है, यानी सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ क्या है, एकदम बगल में वो तो खींचाया हुआ है, ये समझो। तो कैसे पता चल रहा है विथ रेस्पेक्ट टू डिस्टेंस क्या है ना, देखते हैं स्ट्रेंथ कम होते जाता है, कम होते जाता है, और जैसे ही बड़ा वाला मैग्नेट के नजदीक आते जाते हैं देखते हैं स्ट्रेंथ ज्यादा होते जाता है। भाई हमें पता कैसे चल रहा है? हमें पता चलता है कि जिस छोटा सा मैग्नेट को ला करके और हम टेस्ट कर रहे हैं कि भाई इस पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्सन लग रहा है, जहां पर ज्यादा फोर्स लगता है तो हम बोलेंगे कि इसका जो Electric Field का जो स्ट्रेंथ है यहां पर वो ज्यादा है, जहां पर इस पर कम फोर्स लगा तो बोलते हैं कि कम स्ट्रेंथ है, ठीक है। अब बच्चों देखो एक बड़ा सा मैग्नेट जिसको हम फिक्स करके रखें, इसको हम लोग बोलते हैं सोर्स मैग्नेट, ये नहीं हिलना चाहिए। जिसको लाकर हम टेस्ट कर रहे हैं इसको हम लोग बोल देंगे टेस्ट मैग्नेट। क्यों नाम पड़ा? क्योंकि हम इस पर टेस्ट करने वाले हैं कि कितना फोर्स लग रहा है। तो बिल्कुल चार्ज के साथ कैसा हो जाएगा, एक हो जाएगा सोर्स चार्ज जो बहुत बड़ा होना चाहिए और वो नहीं हिलना चाहिए। एक्सपेरिमेंट हम इस पर कर रहे हैं कि कितना फोर्स लगेगा, जिसको लाएंगे टेस्ट करेंगे तो उसको बोल देंगे टेस्ट चार्ज, ठीक, एकदम सिमिलर कॉन्सेप्ट। तो बोलते हैं कि देखो कैसे स्ट्रेंथ बोलेंगे, लेट एक प्लस क्यू चार्ज है, ये होना कैसा चाहिए, वेरी लार्ज, वेरी लार्ज, और इसको क्या करके रखो बच्चों, फिक्स्ड करके रख दो, ठीक ठीक। तो इसका भी फील्ड लाइंस होगा, बहुत बड़ा चार्ज है और बहुत छोटा चार्ज लाते हैं, यहां से कोई आर दूरी पर लाकर हम रखते हैं, बहुत छोटा, very very small, very very small, ठीक है, एकदम समझो कि tending to zero, zero point zero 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 सत्तर अस्सी लाख जीरो लगा करके लास्ट में कहीं वन लिख दो, इतना ज्यादा छोटा है, ठीक है। और ये समझ लो दो कूलम चार्ज है, बहुत बड़ा। तो ऐसा ये जो चार्ज इसको हम लोग बोले ना, क्या बोल दिए बच्चों इसका नामकरण, ये मेरे लिए हो गया सोर्स चार्ज।
और ये मेरे लिए हो जाता है, क्या बोलते हैं इसको, टेस्ट चार्ज, क्योंकि इसको लाकर टेस्ट कर रहे हैं। अच्छा, अब सवाल आता है कि सर आप इसने, आपने इसको बहुत छोटा क्यों किया और आपने इसको बहुत बड़ा क्यों किया? अगर पलटते तो क्या होगा, हम जिसको ला रहे हैं वही बहुत बड़ा हो और जो पहले से वो बहुत छोटा हो तो क्या हो जाएगा? होता क्या है भाई, बहुत बड़ा चार्ज, मान लो दो कूलम चार्ज हम ही खुद ला रहे हैं और वहां पर रखा हुआ zero point zero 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 one micro coulomb charge, होगा क्या, हम इसको लाए हैं बड़ा टेस्ट करने के लिए कि भाई देखते हैं इस पर फोर्स किधर लगेगा, है ना, रिपल्सिव या अट्रैक्शन, अट्रैक्टिव। यार इतना बड़ा है कि ये इस, इसके रिपल्सन से वो छोटा वाला जो वही उड़िया गया, तो हम लाए थे इसको टेस्ट करने के लिए, देखें इस पर किधर फोर्स लग रहा है और वही उड़िया गया, तो हम टेस्ट कब करेंगे, <laughs> डिफाइन कब करेंगे कि भाई जो हम लाए हैं उस पर फोर्स कितना लग रहा है, इस पर तो कुछ पता ही नहीं चलेगा क्योंकि इतना बड़ा ये घसका नहीं, वो उड़िया गया, बहुत छोटा है। इसलिए क्या करते भाई, जो पहले से रखा हुआ है वो बहुत बड़ा रहे ताकि वो ना हिले, तो एक समझो कि एक तरह से फिक्स कर दिए और एकदम छोटा चार्ज लाएं, तो इसको लाएंगे, छोड़ेंगे, देखेंगे उड़िया गया, ओ कितना ज्यादा से उड़िया है समझ में आ रहा है, थोड़ा और नजदीक लाएं, अब छोड़े, बहुत भयानक तरह से फेंका गया। अच्छा अच्छा, यानी कि नज़दीक जब लाते हैं बड़ा चार्ज के तो देखते हैं यार बहुत ज़्यादा फोर्स से उड़ियाया, तो बोलेंगे स्ट्रेंथ वहाँ ज़्यादा है, यहाँ कम फोर्स से उड़ियाया, अच्छा अच्छा यहाँ स्ट्रेंथ कम है, बहुत दूर रख दोगे तो उड़ियाता ही नहीं है, तो समझो पूरे खत्म हो गया। तो हम उससे डिफाइन करते हैं Electric Field का इंटेंसिटी क्या होगा। तो कैसे पता चलेगा, ये इसको धक्का मारेगा और ये क्या हो जाएगा, फेंका जाएगा, इसे क्या हो जाएगा, फेंका जाएगा। तो बोलेंगे कैसे बच्चों, how electric field will be defined, तो बोले Electric Field, ये मान लो कि पॉइंट है पी, तो एट पॉइंट पी कैसे डिफाइन करें कि कितना फोर्स लगा है किस पर, जो चार्ज हम लाए हैं उस पर। तो बोलेंगे force experienced by unit positive test charge, क्योंकि पर यू ऐसे है तो उसको यूनिट हो जाएगा, ठीक। लेकिन इसमें थोड़ा सा बच्चों करेक्शन, और वो करेक्शन क्या है कि electric field at point P, ठीक, यहाँ पर हम लोग ना लिमिट लगाते हैं और ये जो पॉजिटिव टेस्ट चार्ज है this should be tending to zero, यानी कि टेंडिंग टू जीरो मतलब बहुत छोटा होना चाहिए। तो ये मैथमेटिक्स में लिखने का तरीका होता है, एक चैप्टर ही होता है मैथ्स में लिमिट्स का, तो उस तरह से हम लोग लिखते हैं। लिमिट लगा दो कि ये चार्ज बहुत छोटा है, टेंडिंग टू जीरो, तो ये हो जाता है electric field at point P. अगर ये फोर्स बहुत ज़्यादा होगा तो समझो कि Electric Field का स्ट्रेंथ भी यहाँ पर ज़्यादा है। किसका Electric Field? सोर्स चार्ज का Electric Field का स्ट्रेंथ, जिसको हम लाते हैं बहुत छोटा है तो उसका फील्ड हम लोग नहीं काउंट कर रहे हैं, ठीक है। ये अब यहां से बच्चों हम लोग देखें कि भाई ये फोर्स कैसा है, वेक्टर क्वांटिटी, ठीक है, तो Electric Field भी कैसा क्वांटिटी हो जाएगा, वेक्टर क्वांटिटी। ये तो स्केलर है, यानी हम लोग ये कह सकते हैं कि Electric Field जो है वेक्टर क्वांटिटी है, तो इसका डायरेक्शन क्या होगा? तो बोले इसका डायरेक्शन वही होगा जो फोर्स का होगा, है ना। तो फोर्स का किधर है? तो बोले जो सोर्स चार्ज है, ठीक है, इसका Electric Field हम निकाल रहे हैं पॉइंट पी पर, तो फोर्स उस पर लग रहा है देखो इधर, यानी कि इस जगह पर बोलेंगे Electric Field का डायरेक्शन क्या होगा, तो बोलेंगे जिस जिधर फोर्स का है वही। तो how will you draw the direction of electric field बच्चों? तो Electric Field भी किधर हो जाएगा, इधर ही हो जाएगा। ठीक ठाक है, समझ में आ रहा है ना? ठीक। अच्छा, अगर हम लोग नेगेटिव चार्ज अगर कर देते तब क्या होता है ना, नेगेटिव चार्ज मान लो ये सोर्स चार्ज जो, जो है वो रहता मेरा नेगेटिव चार्ज, हम इसको नेगेटिव कर दिए, आर डिस्टेंस पर लाकर एक पॉजिटिव टेस्ट चार्ज हम यहां रखते हैं, ठीक है, पॉइंट पी पर। अब क्या होगा, तो बोलेंगे जैसा ही लाओगे, देखो नेगेटिव है ये, इसको पकड़ के क्या करेगा, खींच लेगा, तो फोर्स का जो डायरेक्शन वो किधर हो जाएगा, इस डायरेक्शन में। तो जिधर फोर्स का डायरेक्शन होता है वही Electric Field का डायरेक्शन होता है। इसका मतलब इस चार्ज का हम बोलेंगे पी पॉइंट पर Electric Field का जो डायरेक्शन वो किधर है, तो बोले भैया, तो इतना सवाल पूछने के बाद ना हम लोग क्या करते हैं, जिस पॉइंट पर पूछा जाता है उस पॉइंट पर एक छोटा सा टेस्ट चार्ज पॉजिटिव रख दो, देखो कि वो किधर फेंकाएगा, तो वो जाएगा फेंकाएगा इस डायरेक्शन में, तो भैया यही डायरेक्शन ऑफ Electric Field हो जाएगा, यानी कि यहां पर Electric Field का जो डायरेक्शन होगा वो इधर ही होगा। और ऐसे भी हम समझ में आता है कि भाई नेगेटिव चार्ज है तो टुवर्ड्स द नेगेटिव चार्ज होगा Electric Field का डायरेक्शन, और अगर पॉजिटिव चार्ज है तो away from the positive charge होता है। अब ये समझ में आ रहा होगा बिल्कुल। तो हमारे लिए यहां पर क्या देखो, electric field intensity at a point कैसे डिफाइन करेंगे, force experienced by a unit positive test charge placed at that point without disturbing the position of the source charge. Source charge का पोजीशन चेंज नहीं करना है, ठीक। अब ये जो Electric Field स्ट्रेंथ हम लोगों ने निकाला ना बच्चों, उसका एक्चुअली पांच नाम है टोटल। क्या है वो? Electric Field, देखो ऐसे बताता हूं, Electric Field का स्ट्रेंथ बोलो पॉइंट पी पर, या Electric Field का इंटेंसिटी बोलो कि कितना इंटेंसिटी उसका है, ज्यादा है कि कम, या सीधे इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी भी सवाल में बोल देता है, फाइंड इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी, मतलब यही कैलकुलेट करना है। तो ये समझ में आ रहा है, ये समझ में आ रहा है, ये समझ में आ रहा है, या सीधे सीधे Electric Field भी बोल देगा ना, मैं आज से बोलूंगा Electric Field ही, तो आप रीजन वाला मत समझिएगा, समझिए कि Electric Field intensity की बात कर रहे हैं जिसका कुछ फॉर्मूला हमारे पास आया हुआ है, ठीक है, कितना फोर्स एक्सपीरियंस करेगा पॉजिटिव टेस्ट चार्ज, ठीक है, Electric Field या इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी बोलते हैं। सबसे खतरनाक और सबसे इंपॉर्टेंट ये हो जाता है, क्यों पता ही नहीं चलता कि यार इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी जो ना पढ़ते एक्चुअली आगे है फ्लक्स से रिलेटेड, गॉस थ्योरम में पढ़ाऊंगा। अब पूछ देता है यहाँ इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी, तो लगता है जैसे फ्लक्स के बारे में कुछ ऐसा बोल रहा है, लेकिन नहीं, ये एक्चुअली Electric Field है। तो अभी मैं लिख देता हूं बच्चों, समझ में नहीं आएगा लेकिन नोट करके रख लीजिए, आगे चीजें क्लियर होगा, ठीक। ये क्या है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स। तो फ्लक्स जो है ना, इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो है उसका फॉर्मूला होता है फाई ई से डिनोट करते हैं, वो उसका फॉर्मूला होता है electric field into area of cross section. तो देखो ये व्हाट इज ई बराबर यहां से क्या हो जाएगा, ई बराबर हो जाएगा कितना फ्लक्स है पर यूनिट एरिया। देखो flux equal to E A, तो ई बराबर फ्लक्स पर यूनिट एरिया। तो जैसे डेंसिटी से हम लोग अक्सर कंफ्यूज करते हैं ना, डेंसिटी होगा मास पर यूनिट वॉल्यूम, यानी वॉल्यूम वॉल्यूम वॉल्यूम, ऐसा नहीं है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी मतलब होगा कि कितना फ्लक्स पर यूनिट एरिया। वैसे ही करंट डेंसिटी एक टॉपिक आएगा तो क्या बोलेंगे, करंट पर यूनिट एरिया। तो ये है इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी, और वो है किसके बराबर, Electric Field के बराबर। यानी कि पूछेगा ये कैलकुलेट करना हमें क्या है, यही कैलकुलेट करना है। तो चीजें समझ में आ रही है कि एक्चुअली क्या है, ठीक है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी जो है ना, ये होता है electric flux per unit area, electric flux per unit area, electric flux per unit area. जिन बच्चों का पढ़ा हुआ होगा ना तो वो चीजें समझ रहे होंगे, तो इसको नोट करके रख लीजिए आप। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, Electric Field हमें समझ में आ गया कि वेक्टर क्वांटिटी है, ये तो क्लियर हो गया कि Electric Field बराबर क्या हो जाएगा, कितना फोर्स एक्सपीरियंस किया per unit positive test charge. अच्छा, टेस्ट चार्ज को भी आपने देखा होगा कि जब पूरा डिटेल में हम लोग लिखे तो ऐसे लिखे थे, limit Q naught tending to zero force per unit test charge, Q naught Q naught Q naught. लेकिन हम जनरली आगे फॉर्मूला में ना बस ऐसे लिख देंगे फोर्स पर यूनिट चार्ज। तो ये कौन सा चार्ज है, टेस्ट चार्ज, जिसको हम पकड़ के लाकर रखेंगे दूसरे चार्ज के फील्ड में, ठीक है, अंडरस्टूड है इस तरह से। इन जनरल हम ऐसे लिखेंगे तो समझ लीजिएगा कि क्या है, ठीक। वेक्टर क्वांटिटी है, फोर्स के डायरेक्शन में होगा। तो डायरेक्शन ऑफ Electric Field चार तरीके से लिख सकते हैं। In the direction of electrostatic force, बिल्कुल सही है, जिधर फोर्स लगेगा उधर होगा। अच्छा, ये दो, ये लास्ट दो लाइन देखते हैं जरा। अवे फ्रॉम पॉजिटिव चार्ज, ठीक ठाक था, अवे फ्रॉम पॉजिटिव चार्ज, और जिधर नेगेटिव चार्ज होता है उसके तरफ होगा, यानी पॉजिटिव चार्ज है तो समझो इसके अवे होता है Electric Field का डायरेक्शन, और अगर कहीं नेगेटिव चार्ज है सोर्स चार्ज तो टुवर्ड्स द नेगेटिव चार्ज होता है, हम जान चुके हैं। और क्या कह सकते हैं, from positive charge towards negative charge. बच्चों पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज से Electric Field लाइंस निकलता है, तो भैया निकलता है उसी डायरेक्शन में Electric Field लाइंस है या Electric Field है, तो जाता कहाँ है, तो हमें पता है मैग्नेट से जैसे पढ़े नॉर्थ से निकल के साउथ पर जाता है, तो कोई भी Electric Field लाइंस निकला पॉजिटिव से, भैया जा कहाँ रहा है, जा रहा है नेगेटिव के पास, यानी कि Electric Field लाइंस जो है या Electric Field बोलो आप, उसका डायरेक्शन किधर हो जाएगा, from positive charge towards negative charge. कहीं भी इस तरह से अगर बना हुआ हो, मान लो कि एक जगह पर पूरा plus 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 हो, ये पूरा पॉजिटिव चार्ज, और एक दीवार हो पूरा नेगेटिव चार्ज, तो बोलेंगे इस जो रीजन है, जो स्पेस है, इसमें Electric Field का जो डायरेक्शन होगा किधर होगा, तो बोलेंगे पॉजिटिव से नेगेटिव के तरफ। तो this is the direction of क्या है, Electric Field. ये इसका मतलब हुआ बच्चों, ठीक है। हर छोटा छोटा चीज लिखते चले जाइए, सब काम करने वाला है। SI unit of electric field, तो अभी हमने पढ़ा, क्या पढ़ा कि Electric Field जो होता है वो है फोर्स पर यूनिट चार्ज। तो यहां से अगर देखें एसआई यूनिट होगा क्या, तो बच्चों क्या होगा एसआई यूनिट, सोचो। फोर्स का क्या होता है न्यूटन एसआई यूनिट, और चार्ज का क्या होता है कूलम, यानी कि न्यूटन पर कूलम हो गया मेरा SI unit of electric field, ठीक है। एक और होता है जो कि हम लोग पोटेंशियल जब पढ़ेंगे ना सेकेंड चैप्टर, उसके अंदर आएगा, लेकिन यहीं पर लिख करके रखना है। वो फॉर्मूला वहां पर आता है electric field minus D V by D X, minus D V by D X. ये वी क्या है, ये है पोटेंशियल, और ये क्या होता है, ये होता है डिस्टेंस। क्या होता है, डिस्टेंस। तो पोटेंशियल पर यूनिट डिस्टेंस, सर कैसे आया फॉर्मूला बच्चों, वो हम देखेंगे, लेकिन जब आ रहा है ना तो डायरेक्ट ये देखो, इस चैप्टर के अंदर भी सवाल जब दिया रहेगा ना Electric Field का कोई वैल्यू तो दे देगा कुछ ऐसा, मान लो दे दिया फाइव वोल्ट पर मीटर, तो आपको पता चलना चाहिए भाई ये वोल्ट पर मीटर क्या है। तो पोटेंशियल का ऐसा यूनिट होता है वोल्टेज, वोल्ट, और डिस्टेंस का होता है मीटर, यानी कि वो Electric Field एक्चुअली दिया हुआ है, ठीक। तो यहां से यह हो जाएगा Electric Field बराबर वोल्ट पर मीटर, ठीक है। ये क्या है, वोल्ट पर मीटर। तो ये हो गया SI unit of electric field. Next देखते हैं बच्चों, physical significance of electric field. हाँ हाँ हाँ, very important for, very important for किसके लिए, न्यूमेरिकल्स के लिए। हर न्यूमेरिकल में समझो कि इसी का जिक्र आने वाला है, हर न्यूमेरिकल में Electric Field पर कोई न्यूमेरिकल उसके अंदर ये जरूर दर्शन देगा। इसका मतलब क्या है बच्चों, मैं रूम में खड़ा होकर के रिकॉर्ड कर रहा हूं ना, एक दीवार इधर एक दीवार इधर, आप जिस भी रूम में बैठे हुए हो ना, एक दीवार को लेफ्ट एक दीवार को राइट मान लो, ठीक। समझो कि ये पूरा दीवार पर पॉजिटिव चार्ज भरा हुआ है और ये पूरा दीवार पर नेगेटिव चार्ज भरा हुआ है, तो मेरे रूम में Electric Field का जो डायरेक्शन होगा वो किधर होगा, तो बोलेंगे पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ, यानी इस रूम में पूरा Electric Field लाइन्स है ऐसे ऐसे। तो आप अपने रूम भी में भी जो है ना उसको बना लो, ताकि जब भी एग्जाम में बैठे हुए हैं, जब भी सवाल सॉल्व कर रहे हो, बोले एक Electric Field है इतना का, तो तुरंत विजुअलाइज कर लो, ओ ये दीवार प्लस ये दीवार माइनस, Electric Field ऐसे, हाँ ठीक है, उसके आगे क्या कह रहे हो, <laughs> कौन चार्ज कहाँ रखा हुआ है, तुरंत आपको पता चलेगा किधर धक्का लगेगा नहीं लगेगा। फिजिक्स है ना, आपको देखना पड़ेगा, सब्जेक्ट को विजुअलाइज करना पड़ेगा। रटंती विद्या ना चली बच्चों, <laughs> एकदम ना चली, ठीक।
तो देखो क्या है, बोलता है कि कभी भी जैसे एक दीवार पर प्लस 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 है, माइनस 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 है, हमें पता चल गया कि यहां पर Electric Field का जो डायरेक्शन होगा किधर होगा, पॉजिटिव से नेगेटिव के तरफ, पता चल गया। फायदा क्या होता है भाई, Electric Field हमको पता हो तो उससे क्या फायदा हो जाएगा, what is the physical significance. फायदा ये है कि जब आपको पता चल गया ना रूम में Electric Field लाइंस या Electric Field किधर है, तो अब आप कोई भी चार्ज ला करके इस फील्ड में रखोगे ना, वो Electric Field उस पर फोर्स लगा करके उसको धक्का देकर फेंक देगा। ये बेनिफिट है। क्या बेनिफिट है कि जब हमें पता चल जाता है कि Electric Field किधर है, तो हम कोई भी चार्ज लाकर उस फील्ड में रखेंगे ना, वो Electric Field उठा करके उसको फेंक देगा। <laughs> यही बेनिफिट है। तो मान लो हम इसमें एक पॉजिटिव चार्ज लेकर चले आए, होगा क्या, हमें पता चलता है ये प्लस प्लस मारेगा, प्लस धक्का फेंक देगा उधर, और माइनस यहाँ है तो माइनस पकड़ के खींच भी लेगा, यानी कि इंटर ये फेंकाने वाला किधर है, इधर, तो फोर्स लग गया इस साइड। हम जानते हैं Electric Field का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, कितना फोर्स एक्सपीरियंस किया पर यूनिट जो चार्ज हम लाए हैं, ठीक है। यहां से क्या पता चलता है, फोर्स बराबर क्या होगा, क्यू ई। फोर्स बराबर क्या हो जाएगा, Q E Q E Q E. अब इसको आदत बना लीजिए आज के बाद। फोर्स, कितना फोर्स लगेगा वो क्यू ई के बराबर होगा, कौन सा चार्ज हम लाए हैं और कितना Electric Field वहां है, ठीक है। अब देखो यहां पर यह भी पॉजिटिव चार्ज है तो ये पॉजिटिव ही है, ठीक है। Electric Field वेक्टर, फोर्स भी वेक्टर, यानी फोर्स का डायरेक्शन किधर होगा, बोले फोर्स का डायरेक्शन उधर होगा जिधर Electric Field है। अच्छा Electric Field, तो Electric Field है किधर भैया, पॉजिटिव टू नेगेटिव के तरफ होता है, तो सिंस प्लस ही है ना, तो जो ये है वही हो जाएगा, यानी फोर्स भी किधर लगेगा, पॉजिटिव से नेगेटिव के तरफ ही लगेगा उस चार्ज पर। देखो पॉजिटिव से नेगेटिव के तरफ ही क्या लगा, फोर्स, और फेंका गया, ठीक। एक तो ये, दूसरा तो एक चीज समझते हैं, by knowing electric field at any point we can determine the force on a charge placed at that point. एक ये डायरेक्शन हुआ बच्चों, दूसरा डायरेक्शन अति बताता हूं। कहीं भी plus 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 minus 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 minus, ठीक है। Electric Field लाइंस किधर होगा या Electric Field किधर होगा, पॉजिटिव से नेगेटिव के तरफ। जैसा ही हम बोले कि अगर माइनस चार्ज ले जाकर रख दिए इस फील्ड में तब क्या होगा, तो हमें पता चलता है ओ माइनस रख दिया, माइनस माइनस इसको धक्का मारेगा और प्लस पकड़ करके खींच भी लेगा, यानी कि इस चार्ज पर फोर्स लग जाएगा इस डायरेक्शन में। तो हम फोर्स का फॉर्मूला कैसे लिखे, फोर्स हो जाएगा Q E Q E Q E, अब तो आदत हो गया है, फोर्स इक्वल टू क्या हो गया, क्यू ई। लेकिन चार्ज कैसा है, माइनस चार्ज, कैसा चार्ज है, माइनस, तो वेक्टर लगा देते हैं Electric Field और फोर्स पर, ठीक है। देखिए जरा क्या होगा, Electric field का डायरेक्शन तो हमेशा जानते हैं अब क्या प्लस टू माइनस के तरफ होता है, लेकिन प्लस टू माइनस है, सामने लगा हुआ माइनस, तो भैया फोर्स का डायरेक्शन क्या होगा? तो जो Electric Field का ठीक ऑपोजिट, क्योंकि सामने माइनस लगा हुआ है, फोर्स हो जाएगा क्या, माइनस टू प्लस के तरफ। गौर करके देखो जरा, माइनस से प्लस की तरफ क्या लग गया, फोर्स। यानी कि फॉर्मूला और चार्ज क्या है उसके आधार पर भी हम डिटरमाइन कर सकते हैं कि फोर्स किधर क्या लगेगा। तो अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो ये है बच्चों कि भाई ऐसे अगर बना हुआ तो हमें बहुत अच्छा से दिमाग में पिक्चर बनता है, लेकिन हमेशा ऐसा बना हुआ नहीं रहेगा। इन क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ दिया रहता है, ऐसे बना देगा, Electric Field इधर है, एक चार्ज यहां पर रखा हुआ है, बस आपको समझना है कि क्या होगा। तो फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है, Electric Field में चार्ज को रखेंगे ना, ये Electric Field इस चार्ज को मार के फेंक देगा। सवाल है कि किधर। तो Electric Field अगर ऐसे है ना तो आपको इमेजिन करना पड़ेगा ऐसे, ओ यानी एक दीवार यहां है जिस पर बहुत बड़ा पॉजिटिव चार्ज है और एक दीवार इधर है जिस पर बहुत बड़ा नेगेटिव चार्ज है। ये आपको मन के अंदर चलाना पड़ेगा, सवाल में दिया हुआ नहीं रहता है। तो इधर पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ, ओ अब आपको पता चलेगा ये पॉजिटिव पॉजिटिव मारेगा धक्का, इसका मतलब है कि फोर्स लगेगा किधर, इस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फोर्स, और उसका फॉर्मूला क्या होगा, वो हो जाएगा Q E Q E Q E Q E. इस पर बहुत सारे न्यूमेरिकल्स अगले लेक्चर में आएगा जिसमें हम लोग पढ़ेंगे मोशन ऑफ चार्ज पार्टिकल, ऐसे के कि Electric Field जब धक्का मारता है तो फेंकाएगा किधर, और उस पर बेस्ड पेंडुलम से रिलेटेड, टाइम पीरियड, ये सबसे रिलेटेड सवाल आता है बच्चों, ठीक। हर छोटा चीज जो बोल रहा हूं ना वो दर्शन देने वाला है। चलिए, electric field due to a point charge, कोई चार्ज हमारे पास है बड़ा वाला सोर्स चार्ज, ठीक है, उसके कारण आर दूरी पर बताओ कि Electric Field क्या होगा। अब हम फॉर्मूला डेराइव करेंगे, हमें पता है कि कुछ ना कुछ तो फोर्स वहां पर लगता है, ठीक, बताओ कि कितना। तो, तो लेट एक बड़ा सा चार्ज मेरे पास है, ये कैसा चार्ज है भाई, सोर्स चार्ज। होना कैसा चाहिए, बहुत बड़ा, वेरी लार्ज, और हिलना चाहिए क्या ये, नहीं, ये कैसा होना चाहिए, फिक्स्ड, ये ना मूव करे, ठीक। हमको आर दूरी पर एक पॉइंट पी है, यहां बताना है कि इसका Electric Field का स्ट्रेंथ यहां क्या होगा। तो क्या करते हैं, जहां भी बताना है ना वहां पर एक पॉजिटिव टेस्ट चार्ज लाकर रख दो, और जब भी हम बोलेंगे टेस्ट चार्ज समझिएगा बहुत छोटा, टेंडिंग टू जीरो हो गया, जैसे रख दिया। अब क्या करना है, हमें पता है कि ये प्लस प्लस मारेगा इसको धक्का, धक्का मारेगा ये फेंका जाएगा किधर, इस डायरेक्शन तक। This is the electric force जो एक्सपीरियंस करेगा। तो Electric Field इस पॉइंट पी पर हम डिफाइन करते कैसे हैं, electric field at point P is defined as कि कितना फोर्स लगा है per unit positive test charge जो चार्ज हम लाए हैं, ठीक है, इस तरह से। अच्छा भाई फोर्स होगा क्या, तो दो चार्ज के बीच में separated by certain distance apart, क्या लगता है, कूलम फोर्स, और वो कूलम फोर्स क्या होता है, के क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर। तो हम लोग कह सकते हैं कि फोर्स जो है वह है मेरे लिए के क्यू वन क्यू टू तो Q one Q two divided by R square, ये लगेगा दोनों के बीच इलेक्ट्रिक फोर्स। क्या लगेगा बच्चों? इलेक्ट्रिक फोर्स। नीचे क्या है? क्यू नॉट, तो फोर्स का हमने फॉर्मूला लिख दिया, क्यू नॉट जो चार्ज हम लाए हैं वो नीचे होगा, तो देखिए क्या होगा, ये Q naught Q naught cancel हो जाता है, तो मेरे पास बच क्या रहा है, सिर्फ के क्यू डिवाइडेड बाय क्या है, आर स्क्वायर। यानी electric field at point P होगा क्या, K Q by R square. अब यहां से सीखने क्या मिला कि भाई जो चार्ज हम पकड़ के लाते हैं ना, जिस पॉइंट पर हमको निकालना होता है Electric Field, वहां पर हम टेस्ट चार्ज लाकर रखते हैं। Electric Field जो उस पॉइंट पर होता है उसके फॉर्मूले में वो चार्ज जो है कैंसिल हो जाता है। तो बड़ा बढ़िया, यानी कि फॉर्मूला के अंदर आया कौन सा चार्ज, वही चार्ज आया है जो बड़ा वाला वहां रखा हुआ है, यानी कि source charge comes into the picture. तो electric field at point P जो हो गया है वो हो गया के क्यू डिवाइडेड बाई क्या है, आर स्क्वायर. भाई ये कौन सा चार्ज है, ये है सोर्स चार्ज, सोर्स चार्ज जिसके वजह से, जिसके वजह से पॉइंट पी पर Electric Field है, जिसके वजह से पॉइंट पी पर Electric Field निकाल रहे हैं, फॉर्मूला के अंदर वही चार्ज आता है, जिसको हम पकड़ के लाते हैं वो कैंसिल हो जाता है, तो वो नहीं होता, K Q by R square, where K is Coulomb's constant. क्या है बच्चों, के, के है कूलम्स कांस्टेंट, वो हो जाएगा कितना, nine into ten to the power क्या होता है, नाइन, इसका वैल्यू हो जाता है, ठीक है, है ना, चलेगा। तो अभी क्या है यहां पर जो है ना, समझो कि क्या है वैक्यूम, क्या है यहां पर बच्चों, अभी वैक्यूम है, कुछ भी अभी नहीं है, ठीक है। तो हम लोग का जो फॉर्मूला बन जाएगा, वैक्यूम है तो के कैसे लिखते हैं हम लोग, one by four pi epsilon naught, permittivity क्या होना चाहिए, permittivity of free space, K Q divided by R square, ये हो गया मैग्नीट्यूड वाइज जो है ये होगा, ठीक है। और कैलकुलेशन के लिए वैल्यू इसका रख देंगे nine into ten to the power nine. Next देखिए, Electric field due to a point charge जो भी हमने निकाला, अब हमको उसको लिखना है वेक्टर फॉर्म में। तो अभी जो लिखे तो वो क्या था, सिर्फ वैल्यू था, मतलब मैग्नीट्यूड, तो ये तो स्केलर फॉर्म हो गया। लेकिन भाई वेक्टर फॉर्म लिखो तो वेक्टर फॉर्म में मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन आएगा। बताओ कि कैसे, तो देखते हैं। लेट एक बड़ा सा चार्ज जो है यहाँ पर रखा हुआ है पॉइंट ए पर, ठीक है, इस तरह से बना हुआ है, तो इसका भी कुछ ना कुछ पोजीशन वेक्टर होगा कि कहाँ पर ये है, ठीक है। अच्छा, एक टेस्ट चार्ज यहाँ रखा हुआ है कहाँ, पॉइंट पी पर, तो हमको निकालना है क्या, electric field due to source charge plus Q at point P. तो कैसे निकालें, तो हम लोग बोलेंगे देखो electric field at point P अगर निकालना होगा, हम फॉर्मूला जान चुके हैं क्या होता है, के क्यू बटे कितना डिस्टेंस है यहां से यहां, आर, तो आर स्क्वायर. लेकिन भाई ये है क्या, हमको वेक्टोरियली लिखना है बच्चों, ये तो मैग्नीट्यूड है, क्या है ये, मैग्नीट्यूड।
तो हमें एक डायरेक्शन लिखना होगा। क्या लिखना होगा डायरेक्शन फिजिक्स के अंदर? Who indicates direction? Direction कौन बताता है? Unit vector. और यूनिट वेक्टर क्या होता है? अब फोर्स से हम लोग सीख चुके हैं, क्या सीधा सीधी डायरेक्शन किधर होगा Electric Field का? प्लस है तो प्लस के कारण यहां पर किधर होगा? अवे डायरेक्शन होता है ये। तो Electric Field का डायरेक्शन ये आया, यानी यूनिट वेक्टर भी जो हमको लिखना होगा वो कैसे लिखेंगे, ए से पी के तरफ कि पी से ए के तरफ? तो बोलेंगे देखो लिखने का तरीका जो होगा डायरेक्शन इस डायरेक्शन में, और ये डायरेक्शन कैसे लिखोगे, ए से पी के तरफ है तो सीधा सीधी लिखाता है, जैसे वन टू और आर टू वन हम लोगों ने फोर्स के अंदर देखा था। तो बोले ये Electric Field का डायरेक्शन ए से पी के तरफ है ऐसे, तो बोले ए से पी, तो ए से पी सीधा सीधी लिखो, तो लिख दिए ऐसे। अब जो यूनिट वेक्टर लिखा गया इसको अगर खोले तो होगा क्या, वेक्टर डिवाइडेड बाय मैग्नीट्यूड। तो फॉर्मूला कैसे लिखेंगे बच्चों, देखो आर ए पी का जो कैप है कैसे इसको लिखोगे, तो ये है वेक्टर डिवाइडेड बाय मैग्नीट्यूड, क्या है मैग्नीट्यूड, ऐसे लिखेंगे। और हम जानते हैं कि कभी ए पी वेक्टर अगर लिखना हो, ये वेक्टर कैसे है, वेक्टर तो ए पी वेक्टर ही है। वेक्टर क्या होता है, क्या होता है, क्या होता है, क्या होता है, क्या होता है? अगर ए पी वेक्टर अगर हमको लिखना हो तो कैसे लिखेंगे, फाइनल माइनस इनिशियल, यानी O P vector minus O A vector. यानी कि अगर इसको और अगर हम लोग खोले बच्चों तो कैसे लिखोगे भाई, फाइनल माइनस इनिशियल, क्योंकि ये वेक्टर आ चुका है और वेक्टर हम कैसे लिखते हैं हमें पता है। तो फाइनल यानी आर पी माइनस क्या हो जाएगा, आर ए वेक्टर हो गया, नीचे मैग्नीट्यूड है, ठीक है, तो मैग्नीट्यूड लगा देंगे, आर पी माइनस क्या हो जाएगा, आर ए। तो जो यहां पर है उसके जगह पर हम ये सब्सटीट्यूट कर देते हैं। तो electric field at point P जो हो जाएगा K Q divided by R square, ये हो जाएगा मेरे लिए कितना, R P minus R A divided by नीचे आर पी वेक्टर माइनस क्या हो जाएगा, आर ए वेक्टर। ये मैग्नीट्यूड हो गया। अच्छा ये क्या है भाई, आर आर है यहां से लेकर के यहां के बीच में डिस्टेंस, यानी आर, तो वो मैग्नीट्यूड ही है। तो मैग्नीट्यूड को हम किसी भी तरह से लिख सकते हैं, चाहे आर वन टू चाहे आर टू वन। फोर्स का देखो कम से कम मिनिमम बच्चों जो है देखे रहिएगा फोर्स, तब जाकर के ये समझ में आएगा one two R P A क्या कर रहे हो सर, पता ही नहीं चल रहा है, बिल्कुल नहीं पता चलेगा, है ना। सिस्टमेटिक देखोगे तो सब कुछ पता चलेगा, ठीक। तो ये देखो क्या है, कैसे हम लोग लिख सकते हैं, ये जो आर है चाहे इसको आर लिखो ऐसे, या सिर्फ वेक्टर लगा करके ऐसे लिख दो, या आर ए पी वेक्टर लगा दिए उस पर डंटी डाल दो, या आप पी ए लिखने का इच्छा है वेक्टर वो लिख दो और उस पर डंटी डाल दो, सब कुछ क्या है सेम, हमको जो इच्छा करेगा हम वो लिख सकते हैं। तो हम देख रहे हैं क्या मेरे पास यहां पर आया होता है, देख रहे हो वेक्टर के रूप में क्या था आर ए पी, मैग्नीट्यूड के रूप में क्या था आर ए पी, जो यहां आया हुआ है। तो हम क्या लिखेंगे, आर ए पी ही लिख देते हैं, इस मैग्नीट्यूड को हम कुछ भी लिख सकते हैं, तो लिख दीजिए आराम से के क्यू डिवाइडेड बाई क्या लिख देते हैं, आर ए पी ही लिख देते हैं, इसका होल स्क्वायर है।
तो ये R P minus R A divided by R P minus कितना है आर ए, ये इन वेक्टर फॉर्म। अब आर ए पी हमको पता है कि आर ए पी तो उसी को लिखे थे R P minus R A, यानी कि सेम उसी के तरह हो जाएगा फोर्स में जो हम लोग पढ़े हैं। इसको कैसे लिखोगे बच्चों, R P minus R A. तो हेंस ये एक बार है, ये दो बार, टोटल हो जाएगा होल क्यूब। तो डायरेक्ट हम यहाँ लिख सकते हैं क्या, R P minus R A क्या क्या लिख सकते हैं, होल क्यूब हो गया, और इधर हो गया R P minus R A. तो this is the electric field at point क्या है पी, वेक्टर के फॉर्म में, ठीक है। तो ये हो गया, जब भी जरूरत पड़े तो हम ऐसे लिखेंगे, नीचे क्यूब आता है। अच्छा ये कैसे पता चलेगा तुरंत फास्ट कि R P minus R A लिखना है कि R A minus R P लिखना है, मेन तो ये है, कैसे लिख पता चलेगा, तो बस ये आइडेंटिफाई करो कि जिस जगह पर Electric Field हम निकाल रहे हैं ना वो डायरेक्शन किधर है। तो यहां पर डायरेक्शन क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज का अवे। एक बार आपको पता चल गया ए से पी के तरफ है, क्या पता चल गया कि ए से पी के तरफ है, तो यूनिट वेक्टर में तो सीधा सीधी होता है ए से पी, तो यूनिट वेक्टर सबसे पहले आइडेंटिफाई करना है ए पी, बस। अब यूनिट वेक्टर से हमें वेक्टर निकल जाएगा, वेक्टर से हम सब्ट्रैक्ट वगैरह कर लेंगे, ठीक है। ऐसे हमेशा यूनिट वेक्टर से निकालना है, ये आदत रखिएगा, इसको लिख लीजिएगा। देखिए अब देखते हैं electric field due to a point charge in a given medium. अभी देखिए कि भाई कोई प्लस चार्ज हमारे पास है आर दूरी पर, हम बोल रहे हैं कि Electric Field क्या होगा, अभी पूरा वैक्यूम है। अब देखो वो मीनिंग जो समझाए थे डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का ना, वो सब देखो कैसे पिक्चर में दिमाग में आएगा। वैक्यूम है, एक चार्ज के कारण Electric Field लाइंस है, ठीक है। तो बताओ यहां पर क्या स्ट्रेंथ है, तो जो एक चार्ज हम रखे देखे कि उस पर कितना धक्का लगेगा, तो जितना Electric Field लाइंस गया सब मिल करके उसको मारा धक्का, फेंका गया, ठीक। जब कोई मीडियम आ गया तो अच्छा ये वैक्यूम ये मीडियम, ठीक है। अब कोई मीडियम रख देते हैं तब क्या होगा, यानी कि एक सोर्स चार्ज चारों तरफ से पानी भर दिए और एक टेस्ट चार्ज रखते हैं, देखते हैं अब कितना फोर्स इस पर लगेगा। तो भाई जैसा ही पानी रख दिए, मीडियम करता क्या है, ये जो 100 फील्ड लाइन्स है उसमें कुछ एब्जॉर्ब कर लिया। अब 80 फील्ड लाइन्स अगर वो एब्जॉर्ब कर लिया तो धक्का उसको कितना देगा, 20 फील्ड लाइन्स ही धक्का देगा। तो भैया फोर्स क्या लगेगा, कम लगेगा। कितना कम होता है, तो डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो भी मीडियम आप डाले उसके के से डिवाइड कर दो, <laughs> पता चला उतना ही कम हो गया, है ना। तो चीजें बहुत आसान हो जाता है। वैक्यूम है यहाँ पर, तो यहाँ पर Electric Field क्या होगा, प्लस से अवे डायरेक्टेड होता है। तो बोल देते हैं कि ये है electric field in vacuum, vector magnitude ही लिखते हैं। तो Electric Field इन वैक्यूम को कैसे लिखेंगे, तो K Q by R square, तो वन बटे four pi epsilon naught, vacuum है, वैक्यूम वाला, K Q divided by R square, this is equation number one.
लेकिन जैसे ही कोई मीडियम आ गया ना तो भाई कुछ एब्जॉर्ब कर लेगा, कम लगेगा। तो यहाँ जो Electric Field होगा वो बोल देंगे E M, electric field in medium. तो Electric Field इन मीडियम हो जाएगा, क्या लिखेंगे देखो वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन, मीडियम का होता है ये क्यू बटे R square, this is equation number two, ठीक है। अब ये एप्सिलॉन कैसे लिखा जाए, तो जो भी मीडियम हम यहाँ पर डाले हैं तो भैया इसका कुछ ना कुछ तो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट होगा, और हम जानते हैं कि एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन नॉट जो है किसके बराबर होता है, के के बराबर होता है। तो जब भी मीडियम आता है उसके जगह पर आप रिप्लेस करो, या तो के एप्सिलॉन नॉट बोलो या तो एप्सिलॉन नॉट के से क्या कर देंगे, रिप्लेस कर देंगे, ठीक है। लिखते हैं तो वन बटे फोर पाई ये क्या हो जाएगा एप्सिलॉन नॉट के, ठीक है, एप्सिलॉन के जगह पे, तो क्यू बटे R square, this is eps electric field in medium. अच्छा हो क्या गया, वन बटे four pi epsilon naught Q बटे आर स्क्वायर, वन बटे four pi epsilon naught Q बटे आर स्क्वायर क्या बन जाएगा, Electric Field वैक्यूम वाला। तो सिर्फ एक बचने वाला है के, यानी हम लोग इसको लिख सकते हैं Electric Field इन वैक्यूम और डिवाइडेड बाई क्या हो गया के। तो मीडियम में Electric Field के टाइम्स क्या हो जाता है, घट जाता है। क्यों घटा, क्योंकि फील्ड सब मतलब मीडियम क्या किया, फील्ड लाइंस एब्जॉर्ब कर लिया, इसीलिए के टाइम्स क्या हो गया, घट गया। अब देखो पहला जो पार्ट पढ़े थे, पूरा इलेक्ट्रोस्टैटिक का पांच पार्ट है ना, electric force, field, potential, Gauss theorem, capacitance. Force में देखिए मीडियम आता है ना तो बटे के टाइम्स घट गया। दूसरा पार्ट पढ़ रहे हैं Electric Field आज, जैसे ही मीडियम डालते हैं ना क्या होता है, के टाइम्स घट जाता है, यानी दोनों ठीक ठाक चल रहा है। तीन पार्ट और बचा है, लास्ट में पढ़ते पढ़ते पांचों को रिलेट कर देंगे <laughs> ठीक है, तो के टाइम्स घट जाता है। तो एक तो होता क्या है वो समझ में आना चाहिए, क्यों होता है वो समझ में आना चाहिए, और फॉर्मूला में कैसे हो। Superposition principle of electric field, जैसे फोर्स में पढ़े एन नंबर ऑफ चार्जेस रखा हुआ है तो उसके वजह से किसी एक चार्ज पर बताओ फोर्स कितना लगेगा एक चार्ज पर, तो सारे चार्जेस जो भी स्पेस में प्रेजेंट है उसके कारण लगता है। यहां पर उसी के जैसा क्या कि लेट स्पेस के अंदर एक चार्ज है Q1, एक है Q2, तुम पास आए यूं मुस्कुराए तुमने न जाने क्या, एक है पॉइंट P बच्चों, ठीक है, ऐसे एक Q1 charge, Q2 charge, dot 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 Qn charge है। एक पॉइंट P पर हम रख देते हैं, पता है कैसा, टेस्ट चार्ज रख देते हैं। तो बोलेंगे क्या यहां पर Electric Field होगा क्या, हमको पता है कि जिस जगह पर Electric Field निकालते हैं ना वहां का टेस्ट चार्ज लिखने से मतलब ही नहीं है, क्यों, किसके वजह से हो रहा है फॉर्मूला में तो वो आता है, तो यानी कि नहीं लिखे आप समझ जाइएगा, ठीक है।
तो बोलेंगे क्या होगा, इसके कारण भी यहां पर Electric Field होगा, ठीक है, इस चार्ज के कारण भी यहां पर Electric Field होगा, और इस चार्ज के कारण भी dot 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 है ना, एंथ चार्ज है तो उसके कारण भी यहां पर Electric Field होगा। लिखेंगे कैसे, तो बोलेंगे भाई Electric Field जो है ना पॉइंट पी पर हुआ किसके वजह से, वन के कारण, ठीक। यहां पर कैसे लिखोगे, electric field at point P हुआ है किसके वजह से, टू के वजह से। यहां पर Electric Field हुआ है पॉइंट पी पर किसके वजह से, एन के वजह से। तो ऐसे इसको लिखते हैं, कौन से पॉइंट पर निकालो किसके वजह से। तो what is the total electric field at point P, तो बोलेंगे टोटल Electric Field जो पॉइंट पी पर नहीं होगा क्या <laughs> जो पॉइंट पी पर होगा वो होगा कैसे, पॉइंट पी पर वन के वजह से भी होगा, पॉइंट पी पर टू के वजह से भी होगा, पॉइंट पी पर, अब डायरेक्ट डॉट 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 लिख देते हैं, dot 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 dot, point P पर एन के वजह से भी होगा, ठीक। तो यही हो गया। तो it states that electric field at any point due to a number of charges present in space is equal to the कैसे, vector sum of all the electric fields produced by each charge individually at that point. यहां पर इंडिविजुअली एक एक कर करके सारे का निकालो और वेक्टर सम कर दो, ये हो गया, बहुत आसान है ना। और फॉर्मूला वाइज अगर हम लोग लिखना चाहें बच्चों, वेक्टर है, क्या ये वेक्टर है, तो कैसे लिखोगे वेक्टर को, किसके वजह से है, वन के वजह से, तो ये हो जाएगा K Q one divided by R square. तो इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है इसको क्या बोल सकते हैं, आर वन पी। और डायरेक्शन वाइज डायरेक्ट लिख देते हैं, ये डायरेक्शन है कैसे, देखो वन से पी के तरफ है, वन से पी के तरफ है, तो सीधे सीधे लिखो भैया वन पी वेक्टर, ताकि यूनिट वेक्टर भी लिखना हो ना तो वन से पी के तरफ ही लिखे, ठीक। ये किधर है, टू से पी के तरफ, तो are to P लिख दो, मतलब दोनों के बीच का जो मैग्नीट्यूड है, ठीक है। ये कैसे लिख देंगे, तो बोलेंगे ये एन से पी के वजह से, तो ये मैग्नीट्यूड हो गया, ताकि जब हमको लिखना हो तो कैसे लिखे, के क्यू वन बटे आर स्क्वायर, तो आर स्क्वायर कैसे लिखोगे, आर वन पी, जो मैग्नीट्यूड है उसका होल स्क्वायर लिख दिए, ये मैग्नीट्यूड हो गया। डायरेक्शन के लिए यूनिट वेक्टर, यूनिट वेक्टर कैसे लिखते हैं, आर वन पी के ऊपर कैप, फिर तो इसको खोलने हम लोग को आता है। इसी तरह से पी पॉइंट पर दूसरे चार्ज के वजह से क्या होगा, तो के क्यू बटे आर स्क्वायर, आर क्या है, are to P magnitude का होल स्क्वायर। डायरेक्शन कौन बताएगा, यूनिट वेक्टर, वो कैसे है, are to P का cap plus dot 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 dot. उसी तरह से लास्ट वाला चार्ज, तो K Q N divided by R N P का मैग्नीट्यूड का होल स्क्वायर और unit vector R N P के क्या लगा देंगे, कैप। यह total electric field at point क्या है, पी। और बाकी इस सबको खोलने के लिए हम लोग को आता है, ठीक है। सवाल सॉल्व करके देखते हैं सब कैसे, तो पता चलेगा कि क्या है। अब सब तरफ से हमें तंदुरुस्ती हो चुका है कॉन्सेप्ट, ठीक। देखिए एक plus Q charge, plus Q charge, plus Q charge, three corners पर रखा हुआ है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, L L L length side है। बोलता है क्या, find electric field at point O. जिस पॉइंट पर निकालने बोलता है उस पर चार्ज समझिए कि मन के अंदर समझिए कि वहां पर एक पॉजिटिव टेस्ट चार्ज रखा हुआ है, और तब देखते हैं कि बाकी सब चार्जेस उस पर कर क्या रहा है, ठीक। तो यानी पॉजिटिव टेस्ट चार्ज मन के अंदर रखेंगे, यहां पर रखने की जरूरत ही नहीं है। अब देखो ये plus charge, plus charge, plus charge, O क्या है भाई, O is the centroid of triangle. Electric force वाला लेक्चर देखा हुआ है तो आप चीजें समझ में आएगा। मैं उसका रिजल्ट अब यूज करने जा रहा हूं बच्चों यहां पर, ठीक है। क्या, क्योंकि उसको समझाने मेरे को दस मिनट लगा था अराउंड, है ना। सेंट्रॉइड है तो पता है, देखो एक तो प्लस क्यू जो चार्ज है इसके वजह से, जो प्लस क्यू चार्ज इसके वजह से यहां पर Electric Field किधर होगा सोचो, तो प्लस से अवे डायरेक्टेड होता है, तो प्लस से अवे डायरेक्टेड होगा, यानी किधर होगा, ऐसे करें, ठीक, तो ये इस साइड हो जाएगा। तो this is electric field at point O, ये बोलते हैं ए है, ये बी और ये क्या बोलते हैं सी। तो ओ ए के कारण, ओ पर Electric Field ए के वजह से, ठीक है। बी ये प्लस है, प्लस चार्ज के कारण यहां पर Electric Field किधर होगा, away directed, away directed. Plus के कारण क्या होता है, अवे डायरेक्टेड, तो प्लस के कारण क्या होता है, अवे डायरेक्टेड, तो ये इधर हो जाएगा। इसको कैसे बोलोगे, ओ पर है बी के कारण, ये है Electric Field ओ पर किसके कारण, सी के कारण, ठीक है। क्या करें, एक बार जरा मैग्नीट्यूड निकालें। अब हम लोग जानते हैं कि जब भी कभी इक्विलेटरल ट्रायंगल आता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल आता है, अगर ये सेंट्रॉइड है तो ये लेंथ कितना होता है, याद करिए ट्रिक बताए थे two is to one, two is to one, तो ये ऊपर वाला भी डिस्टेंस एल बटे रूट थ्री, नीचे वाला भी एल बटे root three, two is to one, तो ये वन उधर चला गया यहाँ, यानी कि ये यही रह जाएगा एल बटे रूट थ्री। तो ये डिस्टेंस एल बटे रूट थ्री, ये वाला भी एल बटे रूट थ्री, ये वाला भी एल बटे कितना हो जाएगा रूट थ्री। जिनको दिक्कत हो फोर्स वाला लेक्चर देख लीजिएगा, इलेक्ट्रिक फोर्स का बच्चों, उसमें हमने सारा कुछ करवाया, ठीक है। तो सारी चीज इंटरलिंक्ड है। तो यहाँ ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस सब क्या है, सेम। अगर मान लो कि ऐसे लिख देता हूं डी डी डी, और ये डी किसके बराबर है, एल बटे रूट थ्री के बराबर है। तो हम क्या करें, बोले मैग्नीट्यूड अगर देखेंगे तो Electric Field ओ पर जो है ए के वजह से मैग्नीट्यूड देखो क्या होगा, तो के क्यू बटे दोनों के बीच का डिस्टेंस का होल स्क्वायर, के क्यू बटे आर स्क्वायर, चार्जेस सेम है ना, तो के क्यू बटे आर स्क्वायर डी स्क्वायर ही है। अगर ओ पर बी के कारण देखोगे तो ये भी क्या है, के क्यू बटे आर स्क्वायर, यानी कि जो है डी स्क्वायर, देखो के क्यू बटे डी स्क्वायर, सी के वजह से यहाँ के क्यू बटे डी स्क्वायर, तो ई ओ सी भी देखेंगे तो क्या है ये के क्यू बटे डी स्क्वायर, यानी कि तीनों का Electric Field का जो वैल्यू बच्चों वो सेम है। लेट इट भी मान लो इसको बोलते हैं ई नॉट, इसको बोलते हैं ई नॉट और इसको बोलते हैं ई नॉट, सब क्या है जब सेम ही है तो मैग्नीट्यूड सेम हो गया। यहां पर देखो ये ई नॉट ई नॉट, तो एक इधर एक इधर, दोनों का रिजल्टेंट किधर, एग्जैक्ट बीच में जाएगा। क्यों? दोनों का मैग्नीट्यूड अगर सेम है तो बस एंगल देखो कि क्या है, उसके ठीक बीच में जाएगा। एंगल कैसे निकाला जाए, कैसे निकाला जाए एंगल? इक्विलेटरल ट्रायंगल है, टोटल होगा 60, तो उसका भी आधा कितना बच्चों, 30, उसका भी आधा कितना, 30। अब हमें ये समझ में आ गया, देखो 30 30 60 हो गया, 60 हो गया, तो ये टोटल एंगल कितना हो जाएगा, 120। 30 30 60 प्लस 120 कितना हो जाएगा, 180। तो यानी टोटल ये हो गया 120। तो ये अगर 120 है तो ऊपर वाला भी कितना हो गया, देखो 120, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल। और हमको पता है 120 में है ई नॉट ई नॉट, तो एग्जैक्ट बीच में यानी कि 60 डिग्री पर। तो यानी ये दोनों का जो रिजल्टेंट होगा वो किधर जाएगा, ऊपर की ओर। किधर जाएगा, ऊपर, और एग्जैक्ट बीच में यानी कि 60 डिग्री बनाते हुए एग्जैक्ट किधर, बीच में। ठीक है, चलो अब देखते हैं बच्चों कि लेट दो Electric Field लाइंस हमारे पास हो, मान लो एक है ई नॉट एक है ई नॉट, और दोनों के बीच का एंगल कितना डिग्री है, 120 डिग्री। कितना है, 120 डिग्री। अगर रिजल्ट याद होगा तो आप खटाक से टिक कर भी दिए होगे। तो एग्जैक्ट जो रिजल्टेंट Electric Field दोनों का होगा वो कैसे लिखते हैं, याद करो, F F two F cos theta बटे two, E naught E naught two E naught cos theta बटे टू। तो हम डायरेक्ट बोलेंगे कि भाई रिजल्टेंट होगा two E naught cos theta बटे टू, थीटा बटे टू। ऐसे है root under A square plus B square plus two A B cos theta, लेकिन हम रिजल्ट डिराइव कर चुके हैं। तो ये हो जाएगा two E naught cos theta कितना है भाई दोनों के बीच में 120 बटे दो, ये हो जाएगा टू ई नॉट कॉस कितना डिग्री, 60 डिग्री। ठीक, कॉस 60 कितना होता है, वन बटे टू, कितना होता है, वन बटे टू। हेंस ये कट गया कट गया, आंसर कितना आ रहा है देखो ई नॉट ही आ रहा है। और हम वही चीज आया था वहां भी कि जब 120 डिग्री हो और दोनों का अगर ई नॉट ई नॉट है तो रिजल्टेंट भी कितना आता है, ई नॉट के बराबर ही आता है। यानी कि हमको एक चीज पता चला कि भाई ये Electric Field और ये Electric Field दोनों का जो रिजल्टेंट होगा एक तो बीच में जाएगा और दूसरा वो होगा कितना, तो ये जो रिजल्टेंट Electric Field हुआ है ये किसके बराबर हुआ है भाई, ई नॉट के बराबर। यानी ये दोनों का रिजल्टेंट ई नॉट ऊपर, अच्छा, और ये एक Electric Field ऊपर से आ रहा है वो भी किसके बराबर है बच्चों, ई नॉट के ही बराबर है। तो भाई what is the net electric field at point O क्या हो जाएगा, सोचो, जितना ऊपर उतना ही नीचे, हेंस आंसर क्या हो जाएगा, जीरो। ठीक, तो ये सब तो याद कर लो, मैं बोलूंगा याद कर लो क्योंकि बार बार इतना नहीं बनाना पड़ेगा बच्चों। ठीक है, E net at O equal to क्या हो जाएगा, जीरो।
ठीक है, चलेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट ये बी पार्ट है, यहां भी वही सवाल है कि फाइंड नेट Electric Field जो है ना एट पॉइंट ओ निकालना है। तो जिस पॉइंट पर निकाला जाता है समझो वहां चार्ज रखने की जरूरत नहीं है, अंडरस्टूड है। दूसरे चार्जेस सब देखते हैं, सुपरपोजिशन प्रिंसिपल। ये क्यू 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 वो भी प्लस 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 ही है सब, तो डायरेक्ट इसको बनाने का कोशिश करते हैं। यहां से के भी मतलब यहां से लेकर यहां के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो क्या होता है, अब तो आदत हो गया, दिस इज एल बटे कितना रूट टू। कैसे निकालते हैं, ये एल एल, तो ऐसे अगर कर दे बच्चों ये टोटल हो जाएगा root under L square plus L square equal to हो जाएगा रूट टू एल स्क्वायर, कितना हो जाएगा टू एल स्क्वायर। तो this is root two I into L, total distance जो है। अगर अब हम बोले कि भाई हमको बस आधा इतना ही चाहिए, बस इतना, तो इतना क्या हो जाएगा, जो टोटल है रूट टू एल उसका भी हाफ, तो टोटल जो रूट टू एल है उसका भी अगर हाफ करेंगे तो आंसर क्या आएगा, काटो ये रूट टू हो जाएगा, यानी कि एल बटे रूट टू। तो ये एल बटे रूट टू आ गया यहाँ से, तो ये भी देखो एल बटे रूट टू, एल बटे रूट टू। ये सब क्या है ना, इतना स्टैंडर्ड सवाल है ना कि जो ग्रेविटेशन में पढ़े वही फोर्स में पढ़े, इलेक्ट्रिक फोर्स में, Electric Field में पढ़े, पोटेंशियल में पढ़ेंगे, <laughs> सेम पढ़ते ही रहेंगे आगे, एक ही सवाल सेम करते करते। ये डिस्टेंस कितना होता है एल बटे रूट टू, ठीक। तो प्लस के कारण यहां पर Electric Field किधर होगा, प्लस अवे डायरेक्टेड होता है। तो बोले भाई इसके कारण Electric Field देखो इधर हो गया, ठीक है, इसके वजह से प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड होगा। और अगर माइनस रहता ना तो टुवर्ड्स द नेगेटिव चार्ज, ठीक है, प्लस अवे डायरेक्टेड, तो भैया ये अवे डायरेक्टेड, ये प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड, अवे डायरेक्टेड हो गया, ये प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड, अवे, तो यहां से अवे इधर, देख रहे हो के क्यू बटे आर स्क्वायर, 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 यानी ये डिस्टेंस है बच्चों सेम, तो सारे का मैग्नीट्यूड क्या आने वाला है बिल्कुल भी सेम। हेंस यहाँ पर नेट Electric Field क्या हो जाएगा जीरो, जितना इधर उतने इधर, जितना इधर उतने इधर। Net electric field, net electric field at O equal to क्या हो जाएगा जीरो। निकाल भी सकते वैल्यू के क्यू बटे आर स्क्वायर कर करके, लेकिन जरूरत ही नहीं है, ऐसे ही हम लोग सॉल्व कर लेंगे कि कितना हो गया जीरो, ठीक है। Find electric field at point C. A B C equilateral triangle है, उसमें चार्जेस रखा हुआ कॉर्नर्स पर माइनस क्यू प्लस क्यू, यहाँ पर कोई चार्ज नहीं रखा हुआ है। हमसे पूछा है कि इस पॉइंट पर बताओ Electric Field क्या होगा नेट, तो इसके वजह से भी होगा, इसके वजह से भी होगा, किधर किधर होगा। सबसे पहले देखते हैं ये प्लस के कारण यहाँ क्या होगा, तो प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड होता है, तो यहाँ पर एक Electric Field तो इधर हो जाएगा, उसको क्या लिखेंगे electric field at point C किसके वजह से, बी के वजह से, ठीक है। उसके बाद बच्चों देखो जरा इसके वजह से किधर होगा, यह माइनस, तो माइनस के तरफ होता है टुवर्ड्स द नेगेटिव चार्ज, तो ये इधर हो जाएगा, this is electric field at point C किसके कारण, ए के कारण हो गया। अब दोनों का मैग्नीट्यूड निकाला तो दोनों के बीच का एंगल क्या होगा, तो भाई इक्विलेटरल ट्रायंगल है, सब कितना होता है अंदर 60 60 60, ये स्ट्रेट लाइन है, ये 60 है, तो ये हो जाएगा कितना 120।
तो चलो एक बार मैग्नीट्यूड जरा देखते हैं। ई सी बी, सी बी ये दोनों के बीच में के क्यू बटे आर स्क्वायर, कौन सा चार्ज जिसके वजह से है, तो के क्यू, के क्यू डिवाइडेड बाय क्या है, आर स्क्वायर, दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है, एल, तो एल स्क्वायर। बच्चों सिर्फ मैग्नीट्यूड लिख रहे हैं, मैग्नीट्यूड जब लिखेंगे तो कोई चार्ज में जो है ना प्लस माइनस साइन नहीं लगाना है, मैग्नीट्यूड लिख लिए और डायरेक्शन जब लगाना होगा तो हम लिखेंगे यूनिट वेक्टर में, जैसे आई कैप हो, माइनस आई कैप हो, जे कैप, ये सब सब बाद में, सिर्फ मैग्नीट्यूड। अच्छा ई सी ए कितना है, सी और ए के बीच में, तो बोले के क्यू बटे दोनों के बीच की दूरी वही एल है, तो के क्यू डिवाइडेड बाई क्या है, एल स्क्वायर, यानी दोनों का मैग्नीट्यूड फिर से आ गया सेम। तो मान लो यह है ई नॉट, तो ये भी कितना हो जाएगा ई नॉट। अब देखो फिर से ई नॉट ई नॉट 120 डिग्री, तो दोनों के बीच का रिजल्टेंट भी कितना होगा, ई नॉट ही होगा, और कितना पर, एग्जैक्ट 60 डिग्री पर जाएगा, यानी हम लोग निकाल सकते हैं ऐसे। तो रिजल्टेंट जो है, रिजल्टेंट Electric Field होगा इधर, वो किसके बराबर होगा, ई नॉट के ही बराबर होगा, यानी मैग्नीट्यूड कितना होगा, के Q divided by L square, same होगा, सेम मैग्नीट्यूड का जैसे अभी निकाले थे। और कितना एंगल पर होगा, तो बोले हॉरिजॉन्टल से 60 डिग्री पर ये जाएगा। तो दिस इज द फाइनल। और एक्चुअली फॉर्मूलाज कैसे निकालते हैं, रूट अंडर ये स्क्वायर प्लस ये स्क्वायर, तो A square plus B square plus two A B, दोनों के बीच का एंगल कॉस थीटा, ठीक है, इस तरह से कैलकुलेट करेंगे फाइनल। और भी सवाल DPP के अंदर बच्चों बहुत सॉल्व करने जा रहे हैं, ठीक है, एक पहले जितना आता है पहले उसको सॉल्व करते हैं हर कॉन्सेप्ट्स को। नेक्स्ट देखो सवाल, दो चार्जेस हमारे पास है, एक plus Q one plus Q two, दोनों के बीच का डिस्टेंस are है। हमसे सवाल क्या पूछा है, find point on the line joining charges, ठीक है, line joining charges of Q one Q two where electric field is zero. Electric field zero कहाँ होगा, तो बोले ठीक है हम चेक करते हैं, सबसे पहले ये दोनों के बीच में, फिर किनारे, फिर उस साइड। तो देखो लेट एक पॉइंट पी ले लेते हैं बीच में, यह है ए, यह है बी। तो इस चार्ज प्लस के कारण यहां पर Electric Field किधर होगा, अवे डायरेक्टेड, तो प्लस अवे यानी कि इधर। तो मान लो ये क्या हो गया पी ए के वजह से, ठीक है, ये भी प्लस चार्ज है, प्लस के कारण यहाँ Electric Field किधर होगा, देखो प्लस से अवे डायरेक्टेड होता है, तो अवे मतलब देखो अवे मतलब इधर, अवे अवे, ठीक, अवे डायरेक्टेड, तो ये इधर हो गया। This is at point P B के कारण, यानी दोनों के बीच में कहीं ना कहीं एक ऐसा चांस तो है, जितना इधर Electric Field अगर उतने इधर हो जाए तो Electric Field जीरो हो जाएगा, यानी यहां पर चांसेस तो है, ठीक। इस साइड जरा देखें कि क्या यहां चांसेस है क्या, कहीं कुछ डिस्टेंस पर जाकर पॉइंट पी अगर यहां ले लेते हैं तो ये प्लस क्यू वन चार्ज है, प्लस क्यू के कारण यहां पर Electric Field किधर होगा, इधर, अवे डायरेक्टेड, तो ये हो गया ए के वजह से, ठीक। और ये प्लस है, प्लस के वजह से किधर होगा, अवे डायरेक्टेड, तो प्लस अवे डायरेक्टेड भैया इधर ही होगा, यानी ई पी बी भी क्या होगा, इधर ही होगा। जब दोनों इधर ही होगा तो नेट जीरो तो पॉसिबल यहां पर नहीं है, है ना, तो ऐसे चेक किया जाता है। अच्छा राइट साइड देखिए, पूरे राइट साइड यहां ये प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड, ये प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड, दोनों सेम डायरेक्शन में भैया जीरो तो नहीं होगा। पॉइंट पी पर ए के वजह से इधर ही होगा और पॉइंट पी पर बी के वजह से भी इधर ही होगा, दोनों नेट तो इधर भी जीरो नहीं, यानी यहाँ पर चांसेस है। तो जहां है आप निकालो कि भाई वो डिस्टेंस क्या होगा, है ना, तो निकालते हैं। Let let at a distance है एक्स पर जा करके पॉइंट पी लिए, Electric Field हो गया जीरो। तो भाई यहां पर कैसे लिखेंगे, तो जितना इधर उतना इधर हो जाए, यानी कि यानी कि सॉल्विंग के लिए क्या करेंगे, पॉइंट पी पर बी के कारण जितना हो वही Electric Field पॉइंट पी पर ए के वजह से हो जाए, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम कर दो, ठीक है, इक्वल। इसके वजह से यहां पर Electric Field के क्यू बटे आर स्क्वायर, तो लिखो के क्यू वन बटे दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है एक्स, तो एक्स स्क्वायर, इधर क्या हो जाएगा K Q two divided by X, sorry ये दोनों के बीच का distance R minus X, R minus कितना है एक्स का होल स्क्वायर। अब सॉल्व करते हैं, पता है ये आपके लिए एक शॉर्ट ट्रिक का भी काम कर जाएगा, मैं डिराइव करके वो ला दूंगा, ताकि जो है कोई भी वैल्यू बेस्ड जो आ गया, जैसे plus four microcoulomb plus nine microcoulomb ऐसा कुछ धड़ाक से रखो और तुरंत एक सेकंड में, मतलब दो तीन सेकंड में समझो आंसर निकालो। के के गया क्यू वन बटे Q two equal to X square अब बटे आर माइनस एक्स, तो हम सीधे कह सकते हैं एक्स बटे आर माइनस एक्स दोनों स्क्वायर है तो टोटल होल स्क्वायर, हेंस ये बराबर हो जाएगा रूट अंडर ये, यानी कि x divided by R minus X बोले तो पूरे का रूट लग जाएगा क्यू वन बटे कितना क्यू टू। इसको भी अगर खोले तो पूरे रूट है तो ऊपर भी रूट नीचे भी रूट। हम जो स्क्वायर हटा करके रूट लगाए हैं तो इसमें सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू ले रहे हैं, ठीक है, नेगेटिव वैल्यू बच्चों नहीं ले रहे, ताकि डिस्टेंस जो है ना नेगेटिव ना आए, पॉजिटिव आए कुछ ना कुछ जो कैलकुलेट करके, क्योंकि डिस्टेंस नेगेटिव होता नहीं, हम उसको नेग्लेक्ट ही करते हैं। क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो इधर आ रहा है रूट क्यू टू एक्स, इधर मल्टीप्लाई करिए पहले आर के साथ, तो root Q one R minus root Q one कितना हो जाएगा एक्स, ये इधर आ जाएगा तो root Q two X plus root Q one X equal to root Q one into R. Hence X बराबर देखो अगर कॉमन ले ले, डायरेक्ट लिख देता हूं, कॉमन लेंगे root Q one plus root Q two, उस साइड है root Q one R divided by नीचे आ जाएगा क्या चाहिए root Q one plus root Q two. अब मेरे लिए जो है ना ये एज ए शॉर्ट ट्रिक का काम करेगा। यही देखो सॉल्विंग भी बहुत जरूरी होता है, डायरेक्ट यही रट रहे हैं रट रहे हैं, लेकिन एक बार कॉन्सेप्ट भी तो जानना जरूरी है भाई, ये आया तो कैसे आया क्या आया, ताकि कॉन्सेप्ट भी ठीक हो फिर ट्रिक भी बन जाए। तो नीचे दोनों चार्ज को ऐड कर दो। अच्छा ऊपर कौन सा चार्ज है, ऊपर वो चार्ज है जिधर से हम एक्स ले रहे हैं, ठीक है, टेक that charge, ये कौन सा चार्ज है, take that charge from where from where we have taken, take that charge from where we have taken x, ठीक है, वो चार्ज उठा लो जिसको मतलब जिधर से हम लोग x लिए। अगर x देखो Q1 के तरफ से लिए है ना तो Q1 आ गया फॉर्मूला, अगर इधर से x लेते तो Q2 रख देते, तो root Q1 R divided by root Q one plus root Q two. तो सिमिलर नेचर का है, प्लस प्लस, तो बीच में कहीं Electric Field जीरो हुआ। अच्छा, अब अपोजिट नेचर का है, एक प्लस Q1 है, एक माइनस Q2 है, तब बताओ कि Electric Field कहां जीरो होगा। ठीक है, बोलता find point on the line joining charges Q1 and minus Q2, ठीक है, where electric field zero given that Q1 is मतलब Q1 का जो मैग्नीट्यूड है बच्चों कम है किसके, Q2 के केस में, यानी कि आप एग्जांपल के तौर पे मैग्नीट्यूड कम है तो समझो कि प्लस मान लो फोर माइक्रोकुलम मान लेते हैं, इसका मैग्नीट्यूड कम है, इसका मैग्नीट्यूड ज़्यादा है, यानी ऐसे समझ लो कि माइनस सोलह माइक्रोकुलम है, मैग्नीट्यूड सोलह है इसका बहुत ज़्यादा, यह है चार। ऐसे सवाल दे दिया गया एग्जाम्पल के लिए। देखते किधर Electric Field जीरो होगा। लेट कहीं पॉइंट पी मान लो, इसको वन ही रहने देते हैं और इसको टू रख देते हैं, ठीक है, पॉइंट पी पर सीधे ई वन ई टू रखेंगे तो समझ जाइएगा पॉइंट पी पर। देखिए कितना स्पीड से कर सकते हो, प्लस प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड है तो ई वन इधर हो गया, ठीक है, माइनस के कारण टुवर्ड्स होता है यानी माइनस के तरफ ही होगा, तो यहाँ पर ऐसे, तो ई टू भी इधर ही हो गया। भैया दोनों जब एक तरफ होगा तो जीरो होगा नहीं, यानी मिडिल में पॉसिबल नहीं है, ठीक है। चलिए अब हम लोग जरा राइट साइड देख लेते हैं, <coughs> sorry right side point P पर ये क्या है, कम छोटा चार्ज है, और छोटा चार्ज है, एक तो छोटा चार्ज के कारण ही Electric Field क्या होगा, कम होगा, और उसके वजह से क्या कर रहे हैं, बहुत दूर भी निकाल रहे हैं, तो क्या होगा, बहुत कम आएगा। छोटा चार्ज एक तो ऐसी कम हो गया, और दूरी पर निकालेंगे तो क्या होगा, और कम आएगा, ठीक है, यानी बहुत कम आने वाला है। प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड होता है, तो इस साइड ई वन तो आया, लेकिन क्या होगा भाई, बहुत कम होगा। अच्छा ये क्या है, नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव के तरफ होता है, टुवर्ड्स होता है Electric Field, यानी E2 जो आने वाला है टू के वजह से वो इधर आएगा। ये कैसा होगा भैया, मैग्नीट्यूड कैसा है, बहुत ज्यादा, तो ज्यादा के कारण आप नजदीक में ही निकाल रहे थे तो बहुत ज्यादा होगा, बहुत दूर तो है नहीं, यानी ये Electric Field क्या है, बहुत क्या है, ज्यादा। तो भाई बहुत ज्यादा मतलब एक करोड़ रुपया, और ये क्या है, दो रुपया, बहुत कम, तो बहुत ज्यादा बहुत कम। नेट Electric Field क्या हुआ, मतलब दस न्यूटन दो न्यूटन समझो, ज्यादा किधर, इस साइड, तो नेट Electric Field तो इधर आ जाएगा, नेट तो इधर आ गया, तो भैया ये जीरो तो नहीं होगा, तो इस साइड भी पॉसिबल नहीं होता है, तो पॉसिबल किधर होगा, इस साइड। जैसे फोर्स में देखे थे, जो छोटा मैग्नीट्यूड का चार्ज होता है ना, उसी डिस्टेंस मतलब उसी साइड में इलेक्ट्रिक फोर्स भी जीरो हुआ था, Electric Field भी उसी साइड जीरो होगा, ठीक है। तो ये आदत डाल लीजिए और याद कर लीजिए बच्चों। तो लेट हम लोग बोलते हैं ना, एक्स दूरी पर गए, एक पॉइंट पी लिए, देखते हैं छोटा चार्ज है, छोटा प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड, तो भैया ई वन तो इधर होगा सबसे पहले। यह माइनस चार्ज, माइनस के तरफ होता है, तो तरफ होता है तो इधर हो गया, दिस इज ई टू।
ये दोनों का कैसा ज्यादा कम देखते हैं जरा, कम है। अब कम चार्ज के कारण थोड़ा दूरी पर निकालें तो भैया ये तो कम ही होगा। अच्छा ठीक है, ये क्या है, ये बहुत बड़ा चार्ज है, बड़ा चार्ज के कारण लेकिन बहुत दूरी पे निकाल रहे हैं, बड़ा चार्ज है लेकिन बहुत दूरी पर निकालेंगे क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। यानी कि इसका भी Electric Field जो ये है ना, कहीं ना कहीं एक पॉसिबिलिटी है कम होने का। क्या होगा, कम, तो कम कम, तो there is a chance that electric field can be zero. तो electric field can be zero, कहाँ, इस साइड। तो बोलते हैं लेट एक्स डिस्टेंस पर यहां से है, तो जीरो होने का मतलब एक इधर एक इधर, तो हम लोग मैग्नीट्यूड बराबर कर देंगे, E one equal to E two, answer, कहानी खत्म। तो इसको कॉपी में लिख लीजिएगा, जो छोटा मैग्नीट्यूड का चार्ज है उसी साइड Electric Field क्या होगा, जीरो होगा। ठीक है, चलिए तो लिखते हैं। तो ई वन का जो मैग्नीट्यूड होगा इधर का वही हो जाएगा कितना, ई टू का, तभी जाकर के वो हो जाएगा जीरो। ई वन के कारण यहां पर वन के कारण तो के क्यू बटे आर स्क्वायर, तो कैसे लिखेंगे, के क्यू बटे यहां से यहां का डिस्टेंस है एक्स, तो एक्स स्क्वायर। ठीक है, ई टू इसके वजह से यहां पर तो कितना डिस्टेंस होगा, तो ये है भाई आर प्लस एक्स, तो लिखेंगे K Q two divided by R plus X का होल स्क्वायर, ये हो। ठीक है, ये, ये गया। उसी तरह से सॉल्व कर लीजिए, क्यू वन बटे क्यू टू, क्यू टू इधर और एक्स स्क्वायर बटे आर प्लस एक्स, तो ये लिख देते हैं डायरेक्ट एक्स बटे आर प्लस एक्स का क्या है, होल स्क्वायर। बस अब कैलकुलेट कर लीजिए एकदम फोर्स के जैसा। तो ये आ जाएगा x divided by R plus X equal to root Q one बटे क्यू टू, पूरे पर रूट लग गया, ये पूरे रूट है अलग अलग हो जाएगा, रूट क्यू वन बटे root Q two. Cross multiply करें, रूट क्यू टू एक्स बटे तो नहीं होगा ना, ये इधर गया ये इधर, तो root Q one R plus root Q one X, hence ये एक्स एक्स इधर आ जाइए, तो root Q two X minus root Q one X equal to हो गया root Q one into R. Hence X बराबर बच्चों क्या आने वाला है, कॉमन लेंगे root Q two minus Q one. ठीक, ये बहुत बार देखोगे ना, चाहे Boards हो, चाहे NEET हो, चाहे JEE मेंस हो, चाहे JEE एडवांस हो, हर जगह पर सवाल ये आया हुआ है। यहां पर देखो बच्चों क्या है भाई, ऊपर जो चार्ज आया कौन है, क्यू वन, तो जिधर हम एक्स लेते हैं ना, जिधर हम एक्स लेते हैं वो है, यानी कि स्मॉलर मैग्नीट्यूड वाला, सीधे समझो बच्चों क्या है, स्मॉलर मैग्नीट्यूड वाला। ठीक, अच्छा नीचे क्या है, बड़ा माइनस छोटा, बस हो गया। तो ये जो चार्ज है कौन है, take smaller charge, take smaller charge, जो भी छोटा वाला होगा, और ये क्या है, बड़ा और ये वाला क्या है, छोटा। बड़ा में से छोटा को घटा दो ताकि डिस्टेंस जो है वो पॉजिटिव कुछ ना कुछ आए। जैसे 4 माइक्रोकुलम माइनस 9 माइक्रोकुलम है तो यहाँ पर 4 या 9, यहाँ 4, बस आंसर आ गया। ठीक, चलिए नेक्स्ट हम लोग यहाँ पढ़ते हैं बच्चों क्या, plotting of graphs. Graphs plot करना है जो भी हमने Electric Field का पढ़ा है एक एक करके। बहुत अच्छा मेथड बताऊंगा जिससे कि कोई भी तरह का डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज आ रहा हो तो आप आराम से उसको प्लॉट कर ले। सबसे पहले बेसिक समझते हैं। Plot a graph of electric field versus R for a positive charge Q. एक पॉजिटिव चार्ज क्यू है उसके कारण बनाना है। तो हम जानते हैं कि कोई प्लस क्यू चार्ज है, आर डिस्टेंस पर एक पॉइंट पी है, यहां पर Electric Field क्या होगा, तो बोले प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड होता है। और ये Electric Field जो है वो होता क्या है हम जानते हैं अब, K Q divided by R square. ये क्या दर्शाता है, ये दर्शा ये रहा है कि Electric Field देखो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू है आर, चार्ज कांस्टेंट, के भी क्या है कांस्टेंट, तो के क्यू ये दोनों बच्चों क्या है कांस्टेंट, चार्ज को हमने कांस्टेंट ले लिया तो Electric Field जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या है आर स्क्वायर, जैसे कि फोर्स में था। यानी कि अगर जैसे जैसे डिस्टेंस आप बढ़ाते जाओगे ना तो Electric Field क्या होते जाता है, घटते जाता है। हमने देखा था मैग्नेटिक है, जैसे जैसे डिस्टेंस जाते जाएंगे ना मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ भी क्या होते जाता है, घटते चला जाता है। तो इन्वर्स रिलेशन है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। कैसे ग्राफ बनाते हैं, तो पहले फर्स्ट क्वाड्रेंट का सिर्फ देखते हैं कि यहां पर हमें बनाना हो तो कैसे बनाएंगे। तो बोले देखो आर इक्वल टू रखो जीरो, जैसे आर जीरो रखेंगे ना तो Electric Field आने वाला क्या, समथिंग बटे जीरो समझो इनफाइनाइट हो गया, बहुत मैक्सिमम। ठीक है, तो आर इक्वल टू ये है जीरो, आर इक्वल टू जीरो पर Electric Field एकदम मैक्सिमम इनफाइनाइट हो गया। अच्छा, तो यानी एकदम ऊपर चला गया। और जैसे ही अगर जाते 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 पूरे आगे चले जाते हैं एकदम आर इक्वल टू इन्फिनिटी पे, आर इक्वल टू इन्फिनिटी पे, तो होगा क्या, समथिंग बटे इन्फिनिटी, Electric Field क्या हो जाएगा जीरो। यानी कि नेचर तो समझ में आ गया बच्चों कि यहाँ पर एकदम ऊपर मैक्सिमम चलते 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 क्या हो गया, टेंडिंग टू जीरो हो गया। एक तो ये समझ में आया। अच्छा, दूसरा चीज, ये जो चार्ज है जब हम रखते हैं r equal to zero, r equal to zero का क्या मतलब होता है कि थोड़ा सा भी बगल में नहीं, एकदम यहीं पर चार्ज के पास ही चार्ज है ना वहीं पर, तो भाई वहीं पर Electric Field आया इन्फिनिटी। इन्फिनिटी का क्या मतलब होता है, इट इज अनडिफाइंड। ये तो मैथमेटिकल कैलकुलेशन के लिए ताकि हम ग्राफ बना सके। इन्फिनिटी का मतलब कितना, अनडिफाइंड। तो ये जो Electric Field होता है इसका क्या है मतलब undefined, it is not defined at the location of the charge. जहां पर चार्ज है वहीं पर Electric Field क्या होता है, इट इज नॉट डिफाइंड। यानी एक नोट पॉइंट है जो है हम यहां पर डाल लेंगे बच्चों क्या, कि Electric Field पहले लिख देता हूं, electric field is not defined, Is not defined at its क्या बोल देंगे, ओन लोकेशन, उसी लोकेशन पर जो है नहीं डिफाइंड है। कम से कम डिफाइन होने के लिए आपको थोड़ा सा आर हो सकता है zero point zero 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 one metre पे चले गए, यानी बहुत नजदीक जाओ कम से कम, तब जाके वहां पर Electric Field लाइंस होगा, यानी Electric Field का कुछ ना कुछ स्ट्रेंथ होगा। आर एकदम कम कर दोगे zero point zero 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 one metre पर, बताओ कि क्या होगा, तो भैया ये एकदम कम, तो Electric Field एकदम खतरनाक, बहुत मैक्सिमम होगा, है ना, जितना छोटा करोगे उतना ज्यादा। तो ठीक है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो ऐसे बना, लेकिन बाकी प्लॉटिंग करने के लिए देखो मेथड ऑफ प्लॉटिंग ग्राफ्स, चार क्वाड्रेंट है हमारे पास। कैसे हम लोग ग्राफ बनाते हैं, एक तो हमें नेचर समझ में आ गया कि कोई भी क्वाड्रेंट में अगर बनाना है तो इन्वर्सली ऐसे है, है ना, inversely proportional to R square, तो बनेगा तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला टाइप का ऐसा ही बनने जा रहा है। ठीक, अब समझाता हूं <clears throat> कुछ basics, how to plot the graphs. क्या करने वाले हैं बच्चों, हम जानते हैं कि अगर कोई चार्ज ऐसे होता है तो इसका जो Electric Field लाइंस है वो इधर भी, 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 चारों तरफ फैला हुआ है, चारों तरफ फैला हुआ रहता है। हमें ग्राफ जो बनाना होता है वो है वाई एक्सिस में Electric Field, एक्स एक्सिस में है डिस्टेंस। तो भैया ये आर मेरे यहां पर डायग्राम से कैसे रिलेट होता है, तो बोलते हैं डायग्राम के अंदर जो आर है ना वो किधर है, वो ये दर्शाता है ना कि चार्ज से जैसा ही आप आर डिस्टेंस आगे जाओगे ना तो हमें पता है कि जा आगे जाते जाएंगे Electric Field क्या होता जाएगा, घटते जाएगा। तो एट द लोकेशन जो है ये मेरे लिए हो गया आर इक्वल टू जीरो। तो राइट साइड अगर इस Electric Field लाइन को देखें, आप लेते हो आर पॉजिटिव, जैसे आगे जा रहे हैं तो भैया जीरो के ठीक पीछे इस साइड क्या हो जाएगा, आर समझो लेस देन जीरो, और राइट साइड जा रहे हैं तो उसको हम लोग क्या कह सकते हैं बच्चों, आर ग्रेटर देन जीरो, है ना, इस फील्ड लाइंस को लेते हो। तो जैसे ही आगे जाएंगे Electric Field लाइंस घटेगा, जैसे ही इधर भी दूर जाएंगे तो Electric Field लाइंस क्या होता है, घटता है। तो चाहे आप इसको लेकर समझो, चाहे ऐसे लेकर समझो, चाहे ऐसे लेकर समझो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। हम पूरा इसका जो है ना हो क्या रहा है उसको डिनोट करते हैं एक्स वाई एक्सिस में, ठीक है। ऐसे भी तो बोल सकते हैं जैसे ही आर आगे जा रहे हैं ना Electric Field लाइंस घटते जाता है, तो ठीक है। इस साइड भी तो जैसा ही आर इस साइड आते जा रहे हैं Electric Field लाइंस क्या होता है, घटते जा रहा है, सही है। तो हम करते क्या, इन नेचर को प्लॉट कर रहे हैं, नेचर को क्या कर रहे हैं बच्चों, प्लॉट कर रहे हैं। अच्छा, सिंस आर जो है एक्स एक्सिस पर बना हुआ है, इसलिए हम क्या करेंगे समझने के लिए चार्ज ले लिए, ठीक है, और इसको सिर्फ इसी लाइन पर जो है ना हम रख कर करके अपना देखेंगे, ताकि जो है हम तुरंत जो है ना चीजें समझ पाए।
तो इसको बोल देंगे r equal to zero. Right side में बोल दो बच्चों r ग्रेटर देन जीरो यानी आर पॉजिटिव, ठीक है, और लेफ्ट साइड बोल दो आर लेस देन जीरो तो आर नेगेटिव। समझ में आ गया? तो ये मेरे लिए r zero, this is r greater than zero positive, this is r less than zero negative. कोई भी Electric Field लाइंस को लेकर एनालिसिस कर लेते हैं, हम हॉरिजॉन्टली ले लिए ताकि ग्राफ रिलेट कर पाए। अच्छा, बहुत सारा बात है यार, समझना बहुत जरूरी होता है। प्लस चार्ज के कारण Electric Field lines away directed होता है, यानी इस साइड Electric Field लाइंस कैसे है, इधर, तो this is the direction of electric field, ठीक है। अगर प्लस के कारण इस साइड देखें तो प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड होता है, किधर होता है, अवे डायरेक्टेड, यानी इधर देखें तो Electric Field लाइंस ऐसे है, तो इस साइड Electric Field लाइंस ऐसे, अच्छा, और इस साइड Electric Field लाइन ऐसे, यानी एक बार देखते एक ऐसे होता है, एक बार ऐसे होता है, यानी अगर पॉजिटिव डायरेक्शन तो भैया नेगेटिव डायरेक्शन, या इसको पॉजिटिव तो इसको नेगेटिव, यानी डायरेक्शन पलट रहा है Electric Field. क्या यहां पर मेरे लिए डायरेक्शन कुछ पलटा हुआ नजर आता है क्या? बिल्कुल नजर आता है। ये वाई एक्सिस में Electric Field है, तो यहां से अगर देखें ऊपर तो ये बोल देंगे पॉजिटिव डायरेक्शन, और ऐसे अगर चलेगा तो नेगेटिव डायरेक्शन। यानी करेंगे क्या, ऊपर जो होगा ना ये समझो कि पॉजिटिव डायरेक्शन है Electric Field का, तो भैया नीचे अगर प्लॉट करेंगे तो Electric Field क्या बोल देंगे, negative direction of electric field है। तो देखो ऐसे है तो इसको हम बोल देंगे राइट साइड है तो पॉजिटिव डायरेक्शन बोल दो ऑफ Electric Field, चलेगा। और अगर इस डायरेक्शन में है तो what is this, this is negative direction. तो ये पॉजिटिव डायरेक्शन, ये नेगेटिव डायरेक्शन, यानी है क्या कि जब r इक्वल टू जीरो पर है electric field is not defined, infinity होता है। लेकिन जैसे ही पॉजिटिव गए, थोड़ा सा आगे गए तो Electric Field पॉजिटिव डायरेक्शन में, पॉजिटिव डायरेक्शन किधर है भैया, ऊपर, तो ऊपर हमें ग्राफ बनाना है। अच्छा, जब r लेस देन जीरो जाते हैं यानी नेगेटिव के तरफ, तो हमें Electric Field किधर मिलता है, नेगेटिव डायरेक्शन में मिलता है। नेगेटिव डायरेक्शन किधर है, ऊपर नहीं, किधर, नीचे। यानी बच्चों समझ में आ रहा है क्या, समझ में आ रहा है क्या कि हम अगर ग्राफ बनाना चाहें तो कैसे बनाएंगे? राइट साइड में Electric Field पॉजिटिव डायरेक्शन, यानी आप ऊपर में वो वही शेप बना दो। जब नेगेटिव डायरेक्शन में आते हैं less than zero, electric field negative direction में है, यानी Electric Field आप, आपको ऊपर नहीं बनाना है, गलत, किधर, नीचे बनाना है, तो ये ऐसा हो जाएगा। मेरे ख्याल से क्लैरिटी से समझ में आया होगा। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि Electric Field इधर भी होता है, Electric Field इधर भी होता है। अच्छा, शेप क्यों सेम रह गया? क्योंकि हमें पता है, लेट मान लो कि दो मीटर दूरी पर जो है क्या होगा Electric Field का वैल्यू राइट साइड में, तो के क्यू बटे आर स्क्वायर, के क्यू बटे आर क्या बोले टू, तो टू स्क्वायर, तो जो वैल्यू इधर आएगा ना उतना ही डिस्टेंस पर अगर बोलेंगे बताओ इधर क्या आएगा तो वैल्यू रिमेन सेम। फिर तीन मीटर पर सेम वैल्यू, तीन मीटर पर सेम वैल्यू, यानी मैग्नीट्यूड जो है ना सेम होने वाला है। इसीलिए नेचर हर जगह पर क्या होगा, Electric Field का जो वैल्यू होगा वो क्या होगा, सेम सेम, बस डायरेक्शन अलग अलग होगा, एक बार ऊपर बनाएंगे एक बार नीचे। समझ में आ गया।
बहुत जरूरी है ना पता चलना। अब देखो कैसे इसका हम खड़ाक खड़ाक यूज करेंगे। <clears throat> मेरे पास एक है बच्चों क्या, plot a graph of electric field versus R for a negative charge के लिए बनाना है। किसके लिए बनाना है? नेगेटिव चार्ज। समझो ये नेगेटिव चार्ज है यहां पर, ठीक है। तो नेगेटिव चार्ज के लिए क्या होता है, ऐसे ऐसे कर दो बस। This is R equal to zero, ये है पॉजिटिव साइड, ये है नेगेटिव साइड। Electric field किधर होगा, सिर्फ पॉजिटिव नेगेटिव चेक करना है। देखो इस साइड टुवर्ड्स नेगेटिव चार्ज होता है तो Electric Field इधर हो गया, किधर हो गया, टुवर्ड्स। ये कौन सा डायरेक्शन है भाई, नेगेटिव डायरेक्शन, तो ये नेगेटिव डायरेक्शन हो गया, ठीक है। इधर क्या होगा, टुवर्ड्स द नेगेटिव चार्ज होता है, टुवर्ड्स Electric Field. तो भैया Electric Field का डायरेक्शन क्या हुआ, ये तो पॉजिटिव डायरेक्शन है। <clears throat> ये पॉजिटिव डायरेक्शन नेगेटिव डायरेक्शन समझ में आ रहा है ना बच्चों, एक्स एक्सिस और ये एक्स डैश, ये पॉजिटिव डायरेक्शन, ये नेगेटिव डायरेक्शन। Electric Field किधर, नेगेटिव डायरेक्शन। तो आपको समझ में आ जाएगा हमको बनाना किधर है ग्राफ। खटा खटा, this is R greater than zero, this is R less than zero. Positive side में negative electric field, positive side में नेगेटिव Electric Field. भैया नीचे बनाओ तो नीचे बना दिए, ठीक है। जब पीछे आए तो पीछे आए तो Electric Field का डायरेक्शन पॉजिटिव के तरफ है। पॉजिटिव किधर होता है, ऊपर के नीचे, ऊपर, तो ऊपर ऐसे बना दिए। देख लो कितना आसान है, है ना, धन धना धन। चलिए नेक्स्ट सवाल, दो पॉजिटिव चार्ज के लिए हमें बनाना है। तो देखो दो पॉजिटिव चार्ज, दो नेगेटिव चार्ज, एक पॉजिटिव नेगेटिव, इतना ही तो वेरिएशन है। <clears throat> करें सॉल्व, ठीक है। <clears throat> ये plus Q charge, plus Q charge इस रीजन में किधर बनेगा, इस रीजन में किधर बनेगा और बीच में कैसा बनेगा वो देखते हैं एक एक करके। मैं बड़ा फिगर में बनाता हूं बच्चों, प्लस क्यू प्लस क्यू, ठीक। <clears throat> ये क्या है इस रीजन में देखते हैं, इसको मान लेते हैं वन, इसको मान लेते हैं टू। देखो सेम मैग्नीट्यूड का है, प्लस क्यू, तो चार्ज के ठीक बगल में अगर बोलेंगे कितना Electric Field होता है, बहुत खतरनाक, बहुत ज्यादा, <clears throat> सॉरी। तो इसके ठीक बगल में वन के कारण जो Electric Field होगा, एक तो पता है प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड, तो भैया ई वन होगा तो इधर, देखना बच्चों कैसे कर रहा हूं, ठीक है, ई वन होगा इधर, ठीक है, ये भी प्लस है तो प्लस के कारण Electric Field किधर होगा, इधर। तो सबसे पहले ना ई वन ई टू लिख लिया करो, प्लस के कारण अवे अवे डायरेक्टेड, बस अब ज्यादा है कि कम, प्लस के कारण पहला वाला चार्ज के कारण देखेंगे बगल में निकाल रहे हैं ना तो क्या होगा, बहुत ज्यादा होगा, खतरनाक, ठीक। लेकिन ये प्लस चार्ज के कारण बहुत दूरी पर निकाल रहे हैं, तो भैया बहुत दूरी पर देख रहे हो, वहां से यहां डिस्टेंस है तो कम हो जाएगा। <clears throat> लेकिन सिंस एक Electric Field इधर, एक Electric Field इधर, जब दोनों इसी साइड है, दोनों इसी साइड है, तो नेट किधर होगा, इधर ही होगा, तो टेंशन ही नहीं है। नेट Electric Field क्या हो गया, वो हो गया लेफ्ट साइड, और लेफ्ट साइड क्या होता है भाई, नेगेटिव डायरेक्शन। लेफ्ट साइड क्या होता है, नेगेटिव डायरेक्शन। नेगेटिव डायरेक्शन आ गया, किधर बनाएंगे ग्राफ, ऊपर कि नीचे, नीचे। नेगेटिव डायरेक्शन मतलब नीचे, तो तो ग्राफ कैसा बन जाएगा, ऐसा, है ना, इस तरह से बन गया। अच्छा, अब हम चलते हैं राइट साइड। बहुत आसान है बच्चों, बहुत आसान, अब इससे आसान तो कुछ हो ही नहीं सकता है मेरे ख्याल से। बहुत सिंपल लैंग्वेज बता दी है। देखो प्लस के कारण electric field away directed, plus के कारण अवे डायरेक्टेड, यानी E1 भी इधर हुआ, E2 भी इधर ही हुआ, तो भैया नेट Electric Field किधर हो जाएगा बच्चों, डायरेक्ट अब लिख देते हैं इसी डायरेक्शन में। तो भैया ये कौन सा डायरेक्शन है, पॉजिटिव डायरेक्शन। पॉजिटिव डायरेक्शन में Electric Field किधर बनाते हैं, ऊपर की नीचे, ऊपर। किधर बनाते हैं, ऊपर। तो ऊपर आप ऐसे बना दो, खत्म हो गया, ठीक है। चला अब आते हैं बीच में। देखो सबसे पहले मिडिल पॉइंट हमेशा क्या है, मिड पॉइंट पर निकालना है हमेशा, पहले बीच में जब आएंगे तो ये प्लस के कारण जितना डिस्टेंस पर यहां हम निकाल रहे हैं डी बटे टू पर, और इधर से भी डी बटे टू पर, तो सोचो क्या होगा बच्चों, ये प्लस के कारण Electric Field तो ये इधर अवे डायरेक्टेड, देखो प्लस का अवे डायरेक्टेड, ये प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड, प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड, दोनों का मैग्नीट्यूड क्या होगा, सेम की अलग अलग, चार्ज सेम है, डिस्टेंस भी सेम है, के क्यू बटे आर स्क्वायर, सब कुछ हो गया सेम, यानी कि ये जो मैग्नीट्यूड होगा ई वन ई टू का, दोनों क्या होने वाला है, बिल्कुल भी सेम। या फिर ऐसे बोल दो, ये हो गया ई नॉट, तो भैया ये भी क्या हो गया ई नॉट का, सिंस सेम, तो यहाँ पर जो ई नेट आ गया वो कितना आ गया, जीरो। तो यहाँ पर जो Electric Field है वो जीरो आ गया है, यानी इस लाइन को टच करेगा यहाँ पर Electric Field. तो अब हम देखते हैं इस साइड क्या होगा और इस साइड क्या होगा, ठीक। इस रीजन में, इस रीजन में इस चार्ज के कारण Electric Field, तो प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड, तो भैया प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड, पहले हमने ऐसे बना लिया, ठीक है। ये प्लस चार्ज के कारण यहां पर Electric Field क्या होगा, अवे डायरेक्टेड, तो अवे डायरेक्टेड हो गया तो ई टू। अब देख लो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, क्या दोनों सेम मैग्नीट्यूड है? अगर सेम मैग्नीट्यूड का होगा तो, तो जीरो हो जाएगा, लेकिन देखते कोई बड़ा छोटा है क्या? ये प्लस के कारण बगल में निकाल रहे हैं, प्लस के कारण बगल में क्या होता है, बहुत ज्यादा, तो भैया ये बहुत ज्यादा फील्ड होगा, और ये क्या है, प्लस है, लेकिन इसके कारण बहुत दूरी पर निकाले तो थोड़ा कम हो जाएगा, तो थोड़ा सा कम हो गया। देखो बहुत ज़्यादा दस न्यूटन और ये कम दो न्यूटन, नेट किधर हो जाएगा भैया, नेट है आगे की तरफ। तो जो नेट आया वो कौन सा डायरेक्शन है, पॉजिटिव डायरेक्शन। जैसा ही पॉजिटिव डायरेक्शन आया ना, हमें पता चल गया कि ग्राफ हमें बनाना किधर है, पॉजिटिव मतलब ऊपर, तो ऊपर से ऐसा बनाएंगे, ठीक है। नेचर तो ऐसा ही होगा। क्या ये टच करेगा यहाँ, Electric Field है जीरो, तो इस लाइन को टच करेगा, यानी ये जो है ना टच करते हुए ऐसे आएगा, पैराबोलिक मतलब सॉरी रेक्टेंगुलर हाइपरबोला टाइप का होगा और टच करते हुए जीरो होगा। अब इस साइड देख लीजिए, बस देखिए कि पॉजिटिव है कि नेगेटिव डायरेक्शन, बस ऊपर बनाएंगे कि नीचे बनाएंगे वो डिपेंड कर जाएगा हमारा कैलकुलेशन पर।
चलिए देखते हैं। <clears throat> प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड, अवे डायरेक्टेड, तो ई वन इधर हो गया। ये प्लस के कारण यहां पर कहीं निकाल रहे हैं, ठीक है, प्लस के कारण अवे डायरेक्टेड, तो ये इधर होगा। कौन बड़ा होगा? तो ये चार्ज के बगल में निकाल रहे हैं तो ये होगा क्या, बहुत ज़्यादा, और ये चार्ज के कारण यहाँ पर निकाल रहे हैं, थोड़ा सा दूर हो गया तो ये हो जाएगा कम। ज़्यादा कौन है? ये, तो नेट Electric Field इधर हो जाएगा। और ये नेट Electric Field इधर मतलब कौन सा डायरेक्शन है भैया? Negative direction. नेगेटिव डायरेक्शन में ग्राफ किधर बनाते हैं? Electric Field नीचे की ओर, तो यानी यहाँ से ऐसे लाना है और नीचे ऐसे बना देना, देखो बच्चों ऐसे, तो ये पॉजिटिव डायरेक्शन, ये नेगेटिव डायरेक्शन, मतलब वही नेचर, नेचर वही रहना है हमें हमेशा। नेचर जो है चाहे ऐसे, चाहे मान लो ऐसे हो तो ऐसे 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 ऐसा, पैराबोलिक टाइप, सॉरी बार बार मैं पैराबोलिक क्यों बोला, रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक टाइप का। तो ये हो गया ग्राफ। तो बच्चों देखो जो ग्राफ बना है ना मेरा, कैसे ऊपर नीचे और ऐसे आया ना, यानी फाइनल अगर मैं बोलूँ तो ऐसे आया है, ऐसे आया है, और ये मिडिल पॉइंट में जीरो हुआ है और ये ऐसा आया है। दिस इज इक्वल टू यहाँ क्या है, zero. This is the electric field due to two positive charges. अब जैसे दो पॉजिटिव चार्जेस है वैसे दो नेगेटिव चार्जेस के लिए है, बिल्कुल भी एकदम सिमेट्रिक वाइज। मेरे ख्याल से बच्चों ये आप कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। तो मैं ये आप लोग को होमवर्क दे देता हूँ, इसको मैं DPP के सॉल्यूशन में आप वीडियो सॉल्यूशन में देख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि पता है पॉजिटिव का बना चुके आप नेगेटिव बनाओ बच्चों, कोशिश करो, ठीक है। ये और नेक्स्ट जो है, एक है पॉजिटिव चार्ज और दूसरा क्या है, नेगेटिव चार्ज के लिए बनाना है कि Electric Field लाइंस कैसा होगा। और ये भी क्वेश्चन जो है मैं आप लोग को होमवर्क देता हूं, ठीक है, DPP के वीडियो सॉल्यूशन में आप देख लीजिएगा। कौन सा DPP? DPP number two, DPP number two electric field का जो आएगा। बहुत आसानी से बस वही करना है, प्लस होगा कि माइनस होगा, प्लस होगा कि माइनस होगा, प्लस, बस यहां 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 और बीच में वो चेकिंग करते रहना है, पॉजिटिव आ रहा है कि नेगेटिव आ रहा है, आते जाए। और अगर बन जाए तो आप जो है या तो इंस्टाग्राम पर बच्चों जो है आप मेरे को भेज दो कि सर देखो मैंने बना लिया है, <laughs> है ना। फिर DPP का वीडियो सॉल्यूशन में तो आप देखेंगे, तो आप बताइए कमेंट सेक्शन में कि करेक्ट सही बना था आपसे या नहीं बना था, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, उम्मीद है अच्छा समझ में आया होगा। आज जो Electric Field पढ़े हैं कि डायरेक्शन अगर ये है, चार्ज रखती है तो फोर्स लगा, तो अगले लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे, बहुत अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल सॉल्व करने जा रहे हैं कॉन्सेप्ट पे बेस्ड, मोशन ऑफ चार्ज क्या होगा इन एन Electric Field, ठीक है। Thank you.